हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन में हम हमारे class 9th के Maths को और आगे बढ़ाने वाले हैं और इस पर्टिकुलर Video के अंदर हम class 9th के Maths के एक बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है triangles, उसका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है examples on side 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 congruency पढ़ने वाले हैं। आपको याद होगा हमने पिछली Video में समझा था कि साइड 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 Congruency क्या होता है, उस क्राइटेरिया के बारे में हमने सारी बातें कर ली थी। अब इस Video के अंदर हम उसी क्राइटेरिया से रिलेटेड क्वेश्चंस लेकर आए हैं। अच्छे क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन का लेवल बढ़िया है, वैरायटी अच्छी है। अगर आप पूरे Video को देखते हैं तो आप साइड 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 Congruency की मास्टरी कर लेंगे। और अगर अभी तक आपने Magnet Brains पे class 9th के Maths के वीडियोस देखना स्टार्ट नहीं किए हैं तो इसी Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके सामने class 9th के Maths की प्लेलिस्ट के लिंक होगी, उस पर आप क्लिक करिए, आपके सामने class 9th की Maths की प्लेलिस्ट खुल जाएगी। जो भी Video नहीं देखी है उसको जाके क्या करिए, आप देख लीजिए, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी। बाकी आप जानते हैं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है, यानी कि यहां पे आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं कि कौन से क्वेश्चंस हम जो है आज कवर करेंगे। तो ये रहा आपके सामने सबसे पहला एग्जाम्पल। एग्जाम्पल कहता है इन द फिगर, यानी कि इस फिगर की यहां पे बात चल रही है। It is given that AB is equal to CD। आपको यहां पे दिया गया है कि जो AB है वो CD के इक्वल है। आप ऐसे, अ, मतलब छोटे-छोटे क्रॉसेस से भी देख सकते हैं, ये CD पे क्रॉस लगाया, ये AB पे क्रॉस लगाया, AB जो है वो CD के बराबर है। आगे उसने दिया है AD बराबर BC, भाई AD पे क्रॉस लगा है दो और BC पे लगा है दूसरा क्रॉस, यानी कि AD BC के बराबर है। तो आपको प्रूव करना है कि ट्रायंगल ADC जो है कॉन्ग्रुएंट है आपके ट्रायंगल CBA के। तो जब भी प्रूव दैट के क्वेश्चन आते हैं आप तरीका जानते हैं कि गिवन टू प्रूफ सारी बातें लिखनी पड़ेगी। तो शुरुआत हम कहां से करेंगे? शुरुआत हम करेंगे गिवन से। गिवन मतलब जो चीजें हमें दी गई हैं उन चीजों को हम यहां पे लिखेंगे। तो हमें सबसे पहले ये दिया गया है कि हमारा जो AB है वो किसके इक्वल है, ये हमारे CD के इक्वल है। दूसरी चीज हमें ये दी गई है कि हमारा जो AD है वो किसके इक्वल है, वो हमारे BC के इक्वल है। गिवन तो ये हो गया। गिवन के बाद आप आते हो कहां पे, आप आते हो टू प्रूफ पे। हमें क्या प्रूव करना है, तो हमें यह प्रूव करना है कि जो हमारा ट्रायंगल ADC है ये क्या है, ये कॉन्ग्रुएंट है। किसके कॉन्ग्रुएंट है, हमारे ट्रायंगल CBA के कॉन्ग्रुएंट है। तो दूसरी चीज, ये पहली चीज जो है हमें प्रूव करनी है। तो गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया। अब क्या लिखोगे, अब आप लिखोगे यहां पे प्रूफ। अब इसको सर हम प्रूफ कैसे करें, तो प्रूफ करने के लिए यहां पे आप इस फिगर में से उन दो triangles जिनको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है उनको आइसोलेट कर लो। इसकी यहां पे करने की जगह इसको अगले पेज पे अपन करते हैं, चलो आ जाओ। तो यहां पे हम लिखेंगे प्रूफ, और जो दो triangles हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने हैं उनको हम करते हैं आइसोलेट। पहला कौन सा ट्रायंगल है? पहला ट्रायंगल है एडीसी। अब ये एडीसी कहां छुपा बैठा है? तो भाई ये जो ट्रायंगल आपके सामने मैंने बनाया है यही है एडीसी ट्रायंगल। इसको हम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं यहां पे। तो एडीसी जो है कुछ इस प्रकार से आपके सामने है। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट डी है और ये पॉइंट जो है आपके पास सी है। चेक कर लीजिए, सब कुछ सही है। और जो दूसरा ट्रायंगल आपको चाहिए वो है सीबीए। अब सीबीए को कैसे ढूंढोगे? तो ये जो ट्रायंगल है आपके पास सीबीए है, इसको भी अपन यहां पे बना लेते हैं। तो भाई सीबीए जो है कुछ इस प्रकार से गिवन है, ये सी है, ये बी है और ये आपके पास कौन सा पॉइंट है, ये आपके पास ए पॉइंट है। ये दोनों ट्रायंगल आपको गिवन है। चलो बहुत बढ़िया। अब इन दोनों गिवन triangles में और क्या गिवन था? तो और आपको गिवन था कि जो ए बी है वो सी डी के इक्वल है। क्रॉस बनाओ भाई, आपका जो ए बी है, ए बी कहां है, ए बी कहां है, अरे ए बी कहां गया, ये रहा ए बी। ए बी किसके इक्वल है? सी डी के इक्वल है। तो ए बी इक्वल है सी डी के, सही बात है। और क्या गिवन है? और हमें गिवन है कि हमारा एडी बीसी के इक्वल है। अब एडी किधर है? तो एडी ये रहा, ये किसके इक्वल है? आपके बीसी के इक्वल है। तो ये दोनों चीजें क्या हैं? बराबर हैं। कुछ और गिवन है क्या? नहीं सर, सिर्फ यही दोनों चीजें गिवन थी। सर हमें तो इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है, तो हम लिखते हैं दोनों triangles का नाम। चलो उससे पहले एक और चीज देख लो, क्या आप इन दोनों ट्रायंगल में कोई कॉमन साइड ढूंढ सकते हो क्या? तो हाँ, एक कॉमन साइड में ढूंढ सकता हूं। यहां पे जो नीचे वाला साइड है सी ए है और यहां पे भी नीचे वाला साइड क्या है, सी ए है। यानी कि जो नीचे वाला साइड है ना वो दोनों ट्रायंगलों में क्या है, कॉमन है। तो हमें कॉमन साइड भी क्या हुआ, मिल गया। तो भाई दोनों ट्रायंगल में हमने कॉमन साइड की भी तलाश कर ली। तो चलो भाई हम लगा देते हैं क्या, तीन साइड हैं, इधर भी तीन साइड हैं, तीनों साइड इक्वल है, यानी कि साइड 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 Congruency लगने की पूरे चांसेस हैं। तो हम लिखेंगे ट्रायंगलों का नाम एडीसी और सीबीए। क्या लिखेंगे हम? हम लिखेंगे in triangle ADC and triangle CBA। क्या लिखेंगे हम? In triangle ADC and triangle CBA। सबसे पहला पॉइंट आपका लिखेंगे यहां पे कि भाई आपका जो एबी है वो किसके इक्वल है, तो वो सर हमारे सीडी के इक्वल है। ये चीज क्या आपको गिवन थी? हाँ सर ये चीज हमें गिवन थी, तो ब्रैकेट में आप यहां पे गिवन लिख दीजिए। इसके बाद आपको गिवन है सेकंड चीज, क्या गिवन है? इधर एबीसीडी के इक्वल हो गया और आपको गिवन था कि उधर आपका जो बीसी वाला साइड है या आपके एडी वाले साइड के इक्वल है। ये भी क्या था? ये भी आई थिंक गिवन था। जी सर आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, ये भी गिवन था। एंड फाइनली तीसरी चीज ये है कि इस ट्रायंगल में साइड है सी ए और इस ट्रायंगल में आपका साइड है ए सी। ये नीचे वाले साइड्स की मैं बात कर रहा हूं, ये क्या है? ये आपके पास कॉमन साइड है। यानी कि इन दोनों ट्रायंगलों में ये तीन साइड क्या है, इक्वल है। भाई जब ये तीनों साइड इक्वल हैं तो आप यहां पे क्या लगा सकते हैं? आप यहां पे लगा सकते हैं by side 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 congruency. आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे कि आपका जो ट्रायंगल एडीसी है ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा आपके ट्रायंगल सीबीए के। और इसी आसान तरीके की मदद से हमने जो प्रूफ करना था उसको यहां पे प्रूफ कर दिया है।
आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस क्वेश्चन में सिर्फ इतने ही स्टेप्स इंपॉर्टेंट थे। अगर आप इतने स्टेप कर पाते हैं यानी कि क्वेश्चन हो चुका है। चलो फटाफट स्क्रीनशॉट लेने का टाइम मैं दे देता हूं, इन सारी चीजों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर इनका ले लिया है तो जरा यहां पे आके आप इन सारी चीजों का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो हमने इस क्वेश्चन को क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। ये पहला एग्जाम्पल हमने सॉल्व कर दिया। अभी बढ़ते हैं हम अगले एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर टू पे। तो एग्जाम्पल टू कुछ ऐसा है, ABCD is a parallelogram. आपको दिया गया है कि एबीसीडी एक पैरेललोग्राम है। If the two diagonals are equal, और उसमें बोला गया है कि भाई पैरेललोग्राम कुछ ऐसा है कि उसमें जो दोनों डायगोनल क्या हैं, इक्वल हैं, तो आपको फाइंड करना है मेजरमेंट ऑफ एंगल एबीसी। और इंटरेस्टिंग बात है कि उन्होंने डायग्राम दिया नहीं, पर इस क्वेश्चन का डायग्राम इतना कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं होगा, हम जो है बड़े ही आसान तरीके से बना देंगे। तो कैसे बनाएंगे, हम कुछ इस तरीके से बनाएंगे कि भाई मान लीजिए आपके सामने ये ए, ये बी, ये सी और डी क्या है, एक पैरेललोग्राम हो गया। हाँ जी सर, एक पैरेललोग्राम हो गया। अब ये जो पैरेललोग्राम है इसमें उन्होंने क्या दिया है उनको अपन लिख ले साइड में। ऑल्दो फाइंड करना है तो गिवन टू प्रूफ लिखने की जरूरत तो है नहीं, पर फिर भी जो चीजें क्वेश्चन में दी जाए ना उनको आप सेपरेटली लिख लीजिए। तो जैसे कि उन्होंने यहां पे ये दिया है कि एबीसीडी क्या है, तो एबीसीडी अपने पास एक पैरेललोग्राम है, ये हमने यहां पे लिख लिया। इसमें उन्होंने बोला था कि आपके जो डायगोनल्स हैं क्या है, इक्वल है। जरा डायगोनल्स बनाओ, तो इसमें डायगोनल आपके पास होगा एसी, इसमें डायगोनल होगा आपके पास बीडी। सही बोल रहा हूं? बिल्कुल सही बोल रहे हो सर आप। तो यहां पे हम लिख देते हैं कि आपका जो एसी डायगोनल है वो आपके बीडी डायगोनल के क्या होगा, इक्वल होगा, नो डाउट। अब हमें यहां पे मेजरमेंट फाइंड करनी है एंगल एबीसी की। किसकी मेजरमेंट फाइंड करनी है, तो हमको फाइंड करना है हमारा एंगल एबीसी, यानी कि ये वाला जो पूरा एंगल है ना, हमको ये वाला पूरा एंगल यहां पे करना है फाइंड। अब एंगल बड़े आसान तरीके से फाइंड कर लेंगे। यहां पे दो triangles हैं जो मुझे इंटरेस्ट कर रहे हैं। सर कौन से दो ट्रायंगल आपको बोल रहे हैं कि आप हमें बनाइए, तो देखिए पहला ट्रायंगल जो मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये वाला ट्रायंगल है। आप इसको अलग से ऐसे बना सकते हैं, मैं इसे पर्पल से हाईलाइट कर देता हूं। ये वाले ट्रायंगल की मैं आपसे बात करता हूं। नाम रख सकते हैं आप इसका एडीबी, नाम रख सकते हैं, नाम तो कुछ भी रख सकते हैं। तो ये पहले ट्रायंगल की मैं बात कर रहा हूं, यहां पे लिखने की जगह नहीं है, अगले पेज पे हम लिखते हैं, आ जाइए। तो क्या है, ए बी डी, ओके समझ गए। तो ये कुछ इस प्रकार है, ऐसा आए फिर ऐसा गए और फिर कुछ ऐसा है, ठीक है। और इसमें साइड्स क्या क्या है, सॉरी वर्टाइसेस क्या है, ए है, बी है, डी है। ये ए है, ये बी है और ये क्या है, ये जो पॉइंट है आपके पास डी है। ऐसा कुछ ट्रायंगल आपके सामने है। इसके अलावा एक और ट्रायंगल है जो मुझे इंटरेस्ट करता है, और वो मालूम है कौन सा ट्रायंगल है, ये वाला ट्रायंगल है जो मुझे इंटरेस्ट यहां पे करता है। नाम अगर लिखना चाहते हो तो एबीसी आप लिख सकते हो। तो यहां पे दूसरा ट्रायंगल हम जो है कुछ इस प्रकार से बना देते हैं। ये ए है, ये आपके पास बी है, ये आपके पास जो है सी है। ये दो triangles हमने यहां पे अच्छे तरीके से बना लिए। चलो सर बना लिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
अब इन दोनों triangles को ना मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना चाहता हूं। सर अब इन दोनों triangles को आप कैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूव करोगे, जरा हमको भी समझाओ। तो सुनना भाई, सबसे पहली बात तो ये, अगर मैं यहां पे आपका ध्यान अट्रैक्ट करूं तो आपको मालूम होगा, क्या मालूम होगा सर? आपको मालूम होगा कि जब दो, मतलब ये क्या है, ये एक पैरेललोग्राम है भाई। पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। हाँ सर, पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड इक्वल होते हैं, यानी कि यहां पे जो एडी वाला साइड है किस वाले साइड के इक्वल होगा, बीसी वाले साइड के इक्वल होगा, बिल्कुल सर होगा। तो यहां पे इस बात को लिख लो, इसीलिए मैंने थोड़ी सी जगह यहां पे छोड़ दी थी कि भाई आपका जो यहां पे एडी वाला साइड होगा ये बीसी वाले साइड के क्या होगा, इक्वल होगा। रीजन क्या डालोगे, तो रीजन डालोगे opposite side of a parallelogram. ये चीज आप आठवीं कक्षा से पढ़ते हुए आए हैं कि पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, पैरेलल भी होते हैं और इक्वल भी होते हैं। तो हम लिखेंगे कि एडी जो है हमारे बीसी के इक्वल है because opposite sides of a parallelogram वो बनाते हैं, opposite sides of a parallelogram. ये पैरेललोग्राम का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, आप एग्जाम में लिखना अवॉइड कीजिएगा, आप पूरा नाम लिखेंगे तो ज्यादा बेटर होगा, ठीक है। चलो बढ़िया, अब मेरा मन है कि आप इन दोनों ट्रायंगल में जरा बातें कीजिए। देखो अभी अभी हमने प्रूव किया है, क्या प्रूव किया है, हमारा एडी बीसी के इक्वल है, हमारा एडी किसके इक्वल है, हमारे बीसी के इक्वल है, अभी अभी प्रूव किया है। एक चीज क्वेश्चन में गिवन थी, मालूम है क्या गिवन थी? क्वेश्चन में गिवन था कि एसी बीडी के इक्वल है, ये चीज क्वेश्चन में ही गिवन था, क्या कि एसी बीडी के इक्वल है। तो अगर आप यहां पे एसी को दिखाएंगे, एसी आपके पास ये रहा, और यहां पे आप बीडी को दिखाएंगे तो ये रहा, तो एसी किसके इक्वल है, आपके बीडी के इक्वल है, ये क्वेश्चन में गिवन था। और यहां पे एक और इंटरेस्टिंग बात है कि इन दोनों ट्रायंगल में जो नीचे वाला बेस है एबी, ये क्या है, ये कॉमन बेस है। ये नीचे वाला जो बेस है एबी, ये क्या है, ये कॉमन बेस है। तो आप लिखेंगे जो नीचे बेस बनता है एबी और यहां पे नीचे बेस बनता है एबी, ये क्या है, कॉमन है। तो भाई इन दोनों ट्रायंगलों में ये तो तीनों साइड का फंडा हो गया, यानी कि साइड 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 Congruency लगने की बात आ चुकी है। अब बात ये आती है कि आप साइड कैसे, मतलब ट्रायंगल कैसे चूज करते हैं। तो देखो मैं आपको चूज करके दिखाता हूं। मैं यहां पे लिखूंगा, अगर मैं लेता हूं पहला ट्रायंगल तो मैं लिखूंगा इन ट्रायंगल, पहले ट्रायंगल का मैं नाम ले लेता हूं ए डी बी। क्या ले लिया पहला ट्रायंगल मैंने, पहला ट्रायंगल ले लिया मैंने ए डी बी। अब ए डी बी लिखने का तरीका देखो, फर्स्ट फिर ये सेकंड क्रॉस वाला, फिर ये थर्ड क्रॉस वाला, ऐसा ही है ना, ए डी बी इस तरीके से चला। तो इसी तरीके से यहां पे चलो, तो बी सी ए, इधर क्या लेंगे हम, अगर हम इधर ए डी बी लेंगे तो हम यहां पे बी सी ए लेंगे। कैसे, तो भैया फर्स्ट के बाद सेकंड क्रॉस फिर थर्ड क्रॉस, तो फर्स्ट के बाद सेकंड क्रॉस फिर कौन सा क्रॉस, थर्ड क्रॉस। तो इस तरीके से आप तरीका भी समझ सकते हैं कि कैसे ट्रायंगलों का नाम रखते हैं। तो हम लिख देंगे इन ट्रायंगल एडीबी एंड दूसरा कौन सा ट्रायंगल है, और दूसरा ट्रायंगल है आपके पास बीसीए। इन दोनों ट्रायंगल को हमने चूज कर लिया, एडीबी बीसीए, बहुत बढ़िया। तो भाई इन दोनों ट्रायंगलों में क्या, तो सबसे पहली बात तो ये कि आपका जो एडी है ये किसके इक्वल है, ये आपके बीसी के इक्वल है। अरे ये कैसे मालूम कि एडी बीसी के इक्वल है? तो एडी बीसी के इक्वल है, ये हमने प्रूव किया था। तो यहां पे आप इसको लिख सकते हो ब्रैकेट में प्रूव्ड अबव। क्या लिख सकते हो आप ब्रैकेट में? आप इसको ब्रैकेट में लिख सकते हो प्रूव्ड अबव। अभी अभी प्रूव किया था ना ऊपर कि एडी बीसी के इक्वल है क्योंकि opposite side of a parallelogram है। और हम यहां पे देखते हैं कि हमारा जो बीडी, बीडी है ना, हाँ हमारा जो बीडी वाला डायगोनल है वो हमारे एसी वाले डायगोनल के इक्वल है। ये हमें कैसे मालूम? तो डायगोनल्स इक्वल हैं, उसने तो क्वेश्चन में बोला था, यानी कि ये चीज हमें दी गई है। और यहां पे एक और चीज मैं देख पा रहा हूं कि जो बेस एबी है वो बेस एबी के क्या है, बराबर है। तो लिख दो कि भाई जो आपका एबी बेस है वो बीए बेस के क्या है, बराबर है। एबी बीए भी लिख सकते हो, एबी एबी भी लिख सकते हो, फर्क तो पड़ना है नहीं। यहां पे क्या लिख दोगे, यहां पे लिख दोगे कॉमन साइड या कॉमन बेस, दोनों ही जो है आपका चल जाएगा। इंपॉर्टेंट ये है कि आप देख सकते हैं तीन साइडों का खेल है, यानी कि आप यहां पे लगाएंगे by side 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 congruency. आप क्या लिखेंगे, आपका जो ट्रायंगल एडीबी है ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किसके, तो ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा आपके ट्रायंगल बीसीए के। कौन सा ट्रायंगल किसके कॉन्ग्रुएंट होगा? तो एडीबी वाला ट्रायंगल आपके बीसीए वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा। और जब एडीबी और बीसीए कॉन्ग्रुएंट होगा तो बात बचती है कि corresponding parts of congruent triangle यानी कि सीपीसीटी लगना लाजमी है। तो चलो भाई यहां पे लास्ट में हम सीपीसीटी को लगाते हैं। तो अगर आप सीपीसीटी को लगाएंगे तो सीपीसीटी आपको क्या बोलेगा? सीपीसीटी आपको यह बोलेगा कि भाई अगर आप यहां पे ये वाला एंगल चूज करते हैं, क्या है एंगल का नाम? एंगल का नाम है डीएबी। एंगल का नाम क्या है? डीएबी कह लो या बीएडी कह लो। और अगर यहां पे ये वाला एंगल चूज करते हो, भैया ये वाला एंगल किसके बीच में चूज किया है? फर्स्ट और थर्ड क्रॉस के बीच वाले साइड में चूज किया है। देखो ना, ये फर्स्ट क्रॉस वाला साइड है, ये थर्ड क्रॉस वाला साइड है, इनके बीच में आपने ये एंगल चूज किया है। तो अगर आपने यहां पे फर्स्ट और थर्ड क्रॉस के बीच में चूज किया है तो यहां पे भी थर्ड और फर्स्ट क्रॉस के बीच में चूज करना पड़ेगा। यानी कि यहां पे कौन सा एंगल चूज करोगे आप? यहां पे एबीसी चूज करोगे। तो ये पैटर्न निकालना सीखो, क्योंकि ये पैटर्न सबसे जरूरी है कि एंगल कौन से हमें चूज करने हैं सीपीसीटी में। तो फर्स्ट और थर्ड क्रॉस के बीच में चूज किया है तो इधर भी फर्स्ट और थर्ड क्रॉस के बीच में चूज करो। फर्स्ट क्रॉस का मतलब समझते हो ना, ऐसे जो छोटी डंडियां मारता हूं ना मैं, उन डंडियों को मैं छोटा सा क्रॉस बोलता हूं। अब इस बात को सीपीसीटी में लिखोगे कैसे? तो सीपीसीटी में इस एंगल का नाम क्या रखें? इस एंगल का नाम मेरे हिसाब से बीएडी रख देंगे तो चल जाएगा। हाँ सर रख दोगे चल जाएगा। तो बीएडी, ठीक है भाई। तो बीएडी कैसे लिया? बीएडी, तो बीएडी देखो कैसे लिया, पहले फर्स्ट चूज किया बी, फर्स्ट चूज किया बी, तो मैंने लिख दिया एंगल, है ना, और उसके बाद कहां गया मैं, सॉरी पहले थर्ड चूज किया तो बी, और फिर मैं पहुंचा ए पे, तो फिर मैंने चूज किया किसको, फिर मैंने चूज किया फर्स्ट को, बी के बाद मैं पहुंचा ए पे, और फिर मैं आया हूं डी पे, यानी थर्ड फर्स्ट सेकंड, और फिर जाके कौन सा एंगल बना, फिर जाके एंगल बीएडी यानी कि बैड बना। समझे? चूज, चूज करने का तरीका देखो भाई, सबसे पहले मैंने बी उठाया, बी के बाद मैं ए पे पहुंचा, और ए के बाद मैं डी पे पहुंचा, फिर जाके मैंने मेरा एंगल बीएडी बनाया है, और देख सकते हैं आप बिल्कुल सही एक्यूरेट बना।
अब जो काम, जो ऑर्डर, जो सीक्वेंसिंग आप एक तरफ रखेंगे वही सेम टू सेम सीक्वेंसिंग यहां पे रखेंगे। भाई यहां पे आपने थर्ड के बाद सेकंड के बाद फर्स्ट किया, तो यहां पे भी थर्ड से शुरुआत करिए, ए से पहुंचिए बी और पहुंचिए कहां पे, सी पे। तो यहां पे भी थर्ड से फर्स्ट और फर्स्ट से क्या, सेकंड। तो यहां पे आप क्या लिखेंगे, यहां पे आप लिखेंगे एंगल ए बी सी। क्या लिखेंगे आप यहां पे, यहां पे आप लिखेंगे एंगल ए बी सी। और कैसे चूज किया, थर्ड फिर सेकंड फिर फर्स्ट। तो आपने लिख दिया क्या, आपने लिख दिया एंगल बी ए डी बराबर एंगल ए बी सी। ऐसा आपने लिखा, किसकी मदद से लिखा, सीपीसीटी की मदद से लिखा। तो एक तो होता है देखना, तो देखना भी सिखाया डायग्राम में, और एक होता है कि आप उसको सीपीसीटी में सीक्वेंसिंग के हिसाब से कैसे लिखते हैं। और ये दोनों ही चीजें आपको आनी चाहिए। अगर दोनों में से सिर्फ एक कर लोगे फिर भी गड़बड़ है, दोनों करोगे तो ही जाके तुम कॉन्सेप्ट में बातें कर रहे हो, तुम कॉन्सेप्ट में खेल रहे हो। I hope कि ये चीज मैं अच्छे से समझा पाया। एक बार मैं खुद को वापस से रिपीट करता हूं कि अगर मुझे यहां पे एंगल बीएडी चाहिए था तो मैंने बीएडी की सीक्वेंसिंग बनाई। भाई सबसे पहले मैंने थर्ड पॉइंट चुना, फिर मैं फर्स्ट पॉइंट पे आया और फिर जो है मैं सेकंड पॉइंट पे गया, बी ए डी। और वही खेल मैंने इस तरफ खेला। फर्स्ट मैंने ए को उठाया, फिर मैं बी पे पहुंचा और फिर मैं सी पे पहुंचा, तब जाके मेरा एंगल एबीसी बना। तो मैंने कह दिया कि मेरा एंगल बी ए डी जो है मेरे एंगल एबीसी के इक्वल है। किसकी मदद से, corresponding parts of congruent triangle या सीपीसीटी की मदद से। सर अभी आपको याद है क्वेश्चन, याद है सर आपको? मैं आपको क्वेश्चन याद दिलाता हूं सर। क्वेश्चन में उसने कहा था कि आपको एंगल एबीसी फाइंड करना है। अभी तक जो बातें आप कर रहे हो इसमें एंगल एबीसी तो कहीं फाइंड हुआ नहीं है, तो अब हम मेहनत करेंगे एंगल एबीसी फाइंड करने के लिए। तो वापस से जरा आ जाइए आप अपने पैरेललोग्राम पे। किस पे आ जाइएगा? पैरेललोग्राम पे। चलो बनाते हैं हम पैरेललोग्राम को। तो अगर आप पैरेललोग्राम को बनाएंगे तो पैरेललोग्राम कुछ ऐसा था, इसमें साइड्स क्या क्या थे, ए बी सी डी ऐसे थे, या आपके पास ए था, या आपके पास बी था, या आपके पास सी था और या आपके पास डी था। मेरा सजेशन ये है कि अभी आप डायगोनल्स को मत बनाइए। भाई आपको कौन सा एंगल चाहिए, आपको एंगल एबीसी, यानी कि आपको ये वाला एंगल चाहिए ना, तो अभी डायगोनल्स की क्या जरूरत, मत बनाओ। अच्छा, एक एंगल एबीसी आपके सामने रिप्रेजेंट किया आपने, ये एंगल कौन सा है, ये एंगल है एबीसी। मैं आपको अभी एक और एंगल दिखाता हूं जो आपने निकाला है और वो एंगल है बीएडी। कौन सा एंगल है? वो एंगल है बीएडी। जरा इस एंगल को भी यहां पे दिखाइए। तो एंगल बीएडी कौन सा एंगल है भाई? ये वाला जो एंगल है ना, आपका एंगल है बीएडी। समझ में आ रही है बात? इन दोनों एंगल्स को इस डायग्राम में बनाओ। और मेरा एक और सजेशन है कि जब आपने इन दोनों को इक्वल लिया है तो इन दोनों की वैल्यू जो है आप एक्स ले लीजिए। क्या ले लीजिए? इन दोनों की वैल्यू एक्स ले लीजिए, बाद में सहूलियत रहेगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। तो हमने बीएडी और एबीसी दोनों की वैल्यू क्या ले ली, एक्स, इसकी वैल्यू एक्स, इसकी वैल्यू एक्स, यानी कि इस डायग्राम में दिखाना चाहते हो तो ये भी x और ये भी हो चुका है आपके पास कितना x। बहुत अच्छी बात है। सर अब क्या दिमाग लगाओगे आप हमें ये बताओ। एक बात मालूम है आपको, पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड पैरेलल होते हैं और इक्वल होते हैं। यानी कि अगर मैं यहां पे आपके एडी और बीसी वाले साइड की बात करूं तो एडी और बीसी वाले साइड क्या होंगे सर? पैरेलल होंगे, गलत तो नहीं बोल रहा हूं। तो मैं यहां पे कहूंगा कि मेरा जो एडी वाला साइड है ये मेरे बीसी वाले साइड के क्या है? पैरेलल है। ये क्यों है? तो ये इसलिए है बिकॉज एबीसीडी क्या है भैया? एबीसीडी जो है एक पैरेललोग्राम है। ये पैरेललोग्राम का सिंबॉलिक नेम है, आप एग्जाम में पूरा लिखने की आदत डालिए। तो भैया एडी जो है बीसी के पैरेलल है। अगर एडी बीसी के पैरेलल है तो इससे क्या, तो इससे क्या, सुनो भाई, जब तुम्हारा एडी बीसी के पैरेलल है तो ये एबी जो है ना, मालूम है किसकी तरह बिहेव करेगा? ट्रांसवर्सल की तरह बिहेव करेगा। कौन? एबी जो है ट्रांसवर्सल की तरह बिहेव करेगा। आपका जो एडी साइड है ना, आप इसको नीचे एक्सटेंड कर दीजिए, आपका जो बीसी साइड है ना, आप इसको नीचे एक्सटेंड कर दीजिए। तो थोड़ा डायग्राम में इमेजिनेशन लाइए। देखिए ये वाला जो साइड एडी है, इस वाले साइड बीसी के क्या है? पैरेलल है। यहां पे क्या है? ट्रांसवर्सल है। भाई जब दो पैरेलल साइड्स हैं उन पे क्या है? ट्रांसवर्सल है। तो ये जो दो एंगल बन रहे हैं, कौन से दो एंगल? इन दोनों एंगलों की बात कर रहा हूं, ये कौन से दो एंगल बन रहे हैं? तो ये दोनों एंगल क्या पैरेलल के अंदर हैं? देखो भाई ये दोनों एंगल क्या पैरेलल के अंदर है? हाँ सर, दोनों एंगल पैरेलल के अंदर हैं। जब दोनों एंगल पैरेलल के अंदर हैं यानी कि इंटीरियर है। अब इंटीरियर के भी दो टाइप होते हैं, एक ऑल्टरनेट होता है, एक को इंटीरियर होता है। तो को इंटीरियर कब होता है? तो को इंटीरियर तब होता है जब ट्रांसवर्सल के सेम साइड में रहते हैं, और अगर ट्रांसवर्सल के ऑपोजिट साइड में रहते हैं तो ऑल्टरनेट इंटीरियर होता है। अभी क्या वो सेम साइड में है कि ऑपोजिट साइड में है? तो सर अभी पैरेलल के अंदर है यानी कि इंटीरियर है, और ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है यानी कि को इंटीरियर एंगल है। कौन सा एंगल है? यानी कि सर को इंटीरियर एंगल है। ये है कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन। यहां पे मैंने आपको को इंटीरियर रटने को नहीं बोला, मैंने यहां पे आपको ऑल्टरनेट रटने को नहीं बोला, पर हां जिस तरीके से मैंने कॉन्सेप्ट को फॉर्म किया है ये चीज आप सीखते हैं जब आप मेरी वीडियोस को देखते हैं class 9th के मैथ्स में या किसी भी और क्लास की मैथ्स में। समझ रहे हैं आप बात? चलिए तो हम बोलेंगे कि भाई एडीबीसी के पैरेलल है और हमारा जो एबी है ये किसकी तरह बिहेव करता है? तो ये बिहेव करता है आपके ट्रांसवर्सल की तरह। तो हम ये बोलेंगे कि यहां पे जो दो एंगल है, एक एंगल एबीसी है और एक एंगल जो है बीएडी है, ये कौन से एंगल है? तो ये दोनों एंगल हैं आपके पास को इंटीरियर एंगल। मैं यहां पे को इंटीरियर एंगल लिखूंगा चल जाएगा, पर आप एग्जाम में नहीं लिखेंगे। तो सर हम क्या लिखेंगे? आप को इंटीरियर का फुल फॉर्म लिखेंगे। को इंटीरियर का फुल फॉर्म होता है कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल। तो आप एग्जाम में कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स लिख के आ जाएंगे, क्योंकि आधी जनता तो ऐसी होती है जिसको को इंटीरियर का फुल फॉर्म भी नहीं मालूम होता है और वो जो है 12वीं तक पहुंच जाते हैं और गड़बड़ हो जाती है फिर मैथ्स में। चलो भाई, तो बस इन दोनों एंगल्स को हमने को इंटीरियर बोला। आप जानते हैं को इंटीरियर एंगल्स का मतलब? हाँ सर, मतलब तो हम जानते हैं। प्रॉपर्टी जानते हैं क्या? हाँ सर, प्रॉपर्टी भी जानते हैं।
कि अगर दो एंगल्स को इंटीरियर होते हैं तो उनका सम कितना होता है? सर 180 डिग्री होता है। यानी कि यहां पे जो दो एंगल हैं ये को इंटीरियर हैं, भैया इनका सम कितना होगा? सर 180 होगा। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर मैं यहां पे एंगल BAD और अगर मैं यहां पे एंगल ABC इनको ऐड कर दूं तो मुझे कितना सम मिलेगा? मुझे 180 मिलेगा। एक बात बताओ, BAD की वैल्यू देखो, x देखो, ABC की वैल्यू देखो, x देखो, तो x प्लस x बराबर 180। भाई x प्लस x कितना होता है? तो 2x होता है, तो 2x बराबर 180। क्या मैं इस 2 को नीचे भेज सकता हूं? जी सर बिल्कुल आप भेज सकते हो। यानी कि x की जो वैल्यू होगी वो होगी 180 डिग्री अपॉन 2, और 180 को अगर मैं 2 से डिवाइड करूंगा तो मुझे कितना मिलेगा? मुझे 90 मिलेगा। तो यहां पे हमने ये सीखा कि हमारा x जो है वो कितना है, वो हमारे पास 90 है। कौन हमारे पास 90 है? हमारा x जो है वो हमारे पास 90 है। अब x 90 है, सर हमको तो ABC वाला एंगल चाहिए, हमको तो ABC वाला एंगल चाहिए। जरा यहां पे ध्यान से देखो, ABC वाला एंगल क्या है? सर ABC वाला एंगल तो x है। अरे भाई तुम्हारा ABC वाला एंगल x है, तो यहां पे लिखो, क्या लिखो कि भाई ABC कितना है? ABC x है, पर x कितना है? 90 है। इसका मतलब एंगल ABC कितना है? एंगल ABC आपके पास 90 डिग्री है। यानी कि जो चीज आपको चाहिए थी ना एंगल ABC, वो चीज मैंने आपके सामने फाइंड कर दी कि ABC कितना है, आपके पास एंगल ABC 90 डिग्री है। क्वेश्चन मालूम है बहुत सिंपल था, आप में से कई लोगों ने यूं ही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया होगा, पर जिस तरीके से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया, सारी बातों को एक एक करके आपके सामने लाया, एक ही क्वेश्चन में मल्टीपल चैप्टर की बातों को लाया, हमने पैरेलल लाइन भी डिस्कस करे, हमने को इंटीरियर एंगल्स, हमने ट्रांसवर्सल, हमने सारी बातें डिस्कस करी। ये सारी चीजों को इंक्लूड करके जोड़ के आप एक क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन को करते हैं। रटना नहीं है मैथ्स में, बातों को जोड़ना सीखो। बातों को क्या सीखो? जोड़ना सीखो, बातों को बढ़ाना सीखो मैथ्स में। मैथ्स खुद ब खुद आपको चाहने लगेगी और आप, मुझे उम्मीद है मैथ्स को चाहते ही होंगे, नहीं चाहते तो चाह लोगे। चलो अब मौका देता हूं लिखने का, फटाफट लिख लो। शुरुआत यहां से करना, सारी बातें लिखना, जैसे मैं गिवन लिखता हूं, जैसे मैं सारी बातें लिखता हूं वैसे तुम लिखना। मैं डायग्राम बनाता हूं तो तुम भी बनाना, और इसके बाद फुदक के तुम यहां पे आके इन सारी चीजों को लिख लो, और स्क्रीनशॉट लेने से लाख गुना बेटर है वीडियो पॉज करके लिखो, ठीक है। एंड फाइनली मैं थोड़ा सा हट जाता हूं और आप इन सारी चीजों को भी लिख लीजिए। इसी के साथ हमारा ये दूसरा एग्जाम्पल होता है खत्म, और हम बढ़ सकते हैं हमारे अगले एग्जाम्पल यानी कि इस वीडियो के एग्जाम्पल नंबर 3 पे। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को और समझते हैं कि क्या बातें हमें करनी है। तो क्वेश्चन कहता है इन द गिवन फिगर, यानी कि उस फिगर की बात चल रही है, एडी जो है बीसी के बराबर है, बीडी जो है सीए के बराबर है और आपको प्रूव करना है कि एंगल एडीबी जो है आपके एंगल बीसीए के बराबर है और आपको यह भी प्रूव करना है कि एंगल डीएबी जो है एंगल सीबीए के बराबर है। कर लेंगे प्रूफ, पर पहले गिवन और टू प्रूव लिख लेते हैं। तो गिवन में वो सारी बातें लिखते हैं आप जो कि क्वेश्चन में आपको दिया गया है। आपको क्वेश्चन में क्या दिया गया है, तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन में दिया गया है कि आपका जो एडी है वो किसके बराबर है, वो आपके बीसी के बराबर है। फिर आपको दिया गया है कि आपका जो बीडी है वो किसके बराबर है, वो आपके सीए के बराबर है। ये सेकेंड पॉइंट आपको गिवन है। गिवन के बाद आप आ जाते हो टू प्रूव पे। टू प्रूव यानी कि क्या करना है आपको प्रूव। तो आपको प्रूव करना है फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपका जो एंगल एडीबी है ये बराबर है आपके एंगल बीसीए के। एंड सेकेंडली आपको ये प्रूव करना है, यहां पे लिख लेते हैं, सेकेंडली आपको ये प्रूव करना है कि जो आपका एंगल डीएबी है ये बराबर है आपके किस एंगल के, आपके एंगल सीबीए के। ये दो बातें आपको करनी है प्रूफ। तो गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया। अब लास्ट में आ जाओ किस पे, लास्ट में आ जाओ आप प्रूफ पे। ऑल्दो यहां पे प्रूफ लिखने की जगह है नहीं, पर ठीक है कर लेंगे डिस्कस। यहां पे मैं आपका ध्यान अट्रैक्ट करना चाहता हूं दो छोटे छोटे triangles पे, और पहला ट्रायंगल जिसपे मैं आपका ध्यान अट्रैक्ट करना चाहता हूं वो है ये वाला ट्रायंगल। ध्यान से देख लीजिए किस ट्रायंगल की मैं बात कर रहा हूं। ये जो मैंने आपके सामने बनाया है, आप नाम रख सकते हैं इस ट्रायंगल का बीएडी। तो चलो अगले पेज में पहले इस डायग्राम को बना लेते हैं। तो बीएडी ट्रायंगल जो है कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। ये बी है, ए है और नीचे आके आपके पास डी है। ये छोटा सा ट्रायंगल आपके पास बीएडी है। एक और ट्रायंगल जो मेरा ध्यान यहां पे अट्रैक्ट करता है वो है ये वाला ट्रायंगल। अगर आप यहां पे ध्यान से देखेंगे तो वो एबीसी है। तो आप एबीसी वाले ट्रायंगल को बना दीजिए। तो एबीसी वाला ट्रायंगल जो है कुछ इस प्रकार से आपको यहां पे दिखेगा। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट जो है आपके पास सी है। एक बार जस्ट वेरीफाई कर लीजिए कि आपने सारी चीजें सही तो बनाई है, बिल्कुल बनाई है। अब यहीं पे प्रूफ में आ जाओ, देखो ठीक है, एकदम ध्यान से देखना मेरी बातें। सबसे बेसिक और मामूली चीज आपको क्या दिखती है, तो सबसे मामूली चीज जो मुझे दिखती है वो ये है कि मेरा एबी और एबी साइड क्या है भाई, कॉमन है। दोनों साइड क्या है, कॉमन है। दोनों ट्रायंगल में सेम साइड है तो कॉमन साइड है। एक चीज मुझे क्वेश्चन में दी गई थी कि मेरा जो एडी है वो बीसी के इक्वल है, मेरा जो एडी है वो किसके इक्वल है, मेरे बीसी के इक्वल है। ये दूसरी चीज मुझे गिवन थी। और यहां पे तीसरी चीज मुझे ये गिवन थी कि मेरा जो बीडी है वो मेरे सीए के इक्वल है। जो मेरा बीडी है वो मेरे किसके इक्वल है, वो मेरे सीए के इक्वल है। ये मुझे तीसरी चीज यहां पे गिवन थी, ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन थी। तो बस इन दोनों ट्रायंगलों की अपन बातें कर लेते हैं। पहले ट्रायंगल का नाम, नाम क्या, तो पहले ट्रायंगल का अपन नाम रख देते हैं इन ट्रायंगल बीएडी, और दूसरे ट्रायंगल का हम नाम रख देते हैं, बीएडी पहले का नाम रखा है तो दूसरे का नाम रख देंगे इन ट्रायंगल एबीसी। ठीक है, बीएडी पहला ट्रायंगल, एबीसी दूसरा ट्रायंगल, बात बन जाएगी। अब इन दोनों ट्रायंगल में सबसे पहले क्या, सबसे पहले कॉमन बेस है तो भाई लिख दो आपका जो ए बी है वो आपके बी ए के इक्वल है, ठीक है। तो आप यहां पे जरूर रीजन लिखिएगा कि ये कॉमन साइड है या कॉमन बेस है, दोनों ही बातें चल जाएंगी। इसके बाद एक और चीज गिवन थी, क्या गिवन थी भाई, आपका जो ए डी है वो किसके इक्वल है, वो आपके बी सी के इक्वल है, तो ए डी बी सी के इक्वल हो गया। ये कहां था, ये तो आपको सर क्वेश्चन में ही गिवन था। और एक तीसरी बात ये है कि आपका जो बी डी है वो किसके इक्वल है, वो ए सी के इक्वल है। ये चीज भी आपको क्वेश्चन में गिवन थी। तो क्वेश्चन से ही मैंने ये दोनों बातें उठाई हैं, अपने मन से बातें नहीं बनाई हैं। वहां पे सीए था, सीए को मैंने एसी कर दिया, कोई भी ऐसा गलत काम नहीं किया। इंपॉर्टेंट ये है कि इन दोनों ट्रायंगलों में तीन साइडें हैं, तीन साइडें क्या है भाई, इक्वल हैं, यानी कि हम लगा सकते हैं by side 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 congruency. और by side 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 congruency हम ये बोलेंगे कि हमारा जो ट्रायंगल बी ए डी है ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा हमारे ट्रायंगल ए बी सी के। तो हमने बी ए डी ट्रायंगल को हमारे ए बी सी ट्रायंगल के क्या कर दिया, कॉन्ग्रुएंट कर दिया। एक बार जब दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर दिया तो बस बात बचती है कि आप यहां पे सीपीसीटी यानी कि corresponding parts of congruent triangle जो है लगा दीजिए। चलिए जरा सीपीसीटी लगाते हैं। हमको प्रूफ क्या करना है वो देख लेते हैं। हमें प्रूफ करना है कि एडीबी वाला एंगल बीसीए के बराबर है। तो पहले एडीबी और बीसीए को दिखाओ। तो एडीबी कहां है भाई, एडीबी जो है यहां पे है, बीसीए कहां है, तो भाई बीसीए जो है यहां पे है। आपको इन दोनों एंगल्स को क्या करना है, इक्वल प्रूफ करना है। अब तरीका देखिएगा, अगर मुझे एडीबी बनाना है, अगर मुझे क्या बनाना है, अगर मुझे एंगल एडीबी बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा, एकदम तरीका देखना। एडीबी बनाने के लिए मैं शुरुआत करूंगा ए से, मैं ए से जाऊंगा डी पे तो एडी मिल गया, और डी से मैं आऊंगा कहां पे, बी पे। तो तरीका सीक्वेंसिंग समझे, आप शुरुआत करेंगे सेकंड से, सेकंड से जाएंगे थर्ड पे और थर्ड से कूद के आ जाएंगे वन पे, तो आपका एंगल एडीबी बनेगा। वहीं पे आप इस तरफ क्या करेंगे भाई, इस तरफ भी सेम सीक्वेंसिंग फॉलो करोगे। आप शुरुआत करोगे सेकंड से, जाओगे थर्ड पे और वापस कहां पे आओगे, ए पे। तो इधर क्या लिखोगे, अगर आपने इधर एडीबी वाला एंगल लिया तो इधर आप क्या लिखेंगे, सेकंड से शुरुआत करी, पहले तो एंगल का साइन बनाइए, सेकंड से शुरुआत करी यानी कि बी लिखे, थर्ड पे आए यानी कि आप सी लिखे, फर्स्ट पे गए यानी कि आपने ए लिखा, यानी कि आपने प्रूव कर दिया कि आपका जो एडीबी है वो आपके बीसीए के इक्वल है। क्या ये वो पहली चीज थी जो हमें प्रूव करना था? यस, ये वो पहली चीज थी जो कि हमें प्रूव करना था। इसके साथ में हमें यह भी प्रूव करना था कि डीएबी वाला एंगल सीबीए के बराबर है। तो इसको भी देख लेते हैं। एंगल डीएबी, ये रहा हमारे पास एंगल डीएबी, और सीबीए, सीबीए कौन सा एंगल है भाई, ये वाला एंगल सीबीए है। हमें इन दोनों को बराबर प्रूव करना है। तो बात ये आती है कि आपको कौन सा एंगल बनाना है, आपको बनाना है डीएबी। तो अब ये डीएबी कैसे बनाओगे, जरा इस पे ध्यान दे लेते हैं। चलो आ जाओ, क्या बनाना है, डीएबी बनाना है। तो डीएबी कैसे बनाएंगे भाई, शुरुआत करेंगे थर्ड से।
थर्ड पे लिया अपन ने डी, फिर कहां पे जाना है ए पे, तो थर्ड से अपन आए सेकंड पे और फिर अपन कहां आए फर्स्ट पे, यानी कि बेसिकली रिवर्स में चलना है थ्री टू वन, रिवर्स में चलना है थ्री टू वन। तो यहां पे डीएबी बन गया। अब ये क्या करोगे, इक्वल टू का साइन लगाओगे और यहां पे भी रिवर्स में चलोगे, शुरुआत करोगे सी से, फिर बी से और फिर ए बी। तो बेसिकली आप यहां पे क्या लिख दोगे, सीबीए। तो यहां पे आपने लिख दिया एंगल सीबीए। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो चीज आपने यहां पे सीपीसीटी से प्रूफ की सेकेंड वाली, ये वही है जो कि आपको प्रूव करना था कि डीएबी बराबर सीबीए, एंड यहां पे आप देख सकते हैं डीएबी बराबर सीबीए आपने कर दिया है प्रूफ। यानी क्या हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया? जी हां, हमारा क्वेश्चन हो चुका है खत्म। अब फटाफट आप यहां पे चीजों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, गिवन लिखिएगा, टू प्रूव लिखिएगा, प्रूफ लिखिएगा, और ये लिखने के बाद आप जरा यहां पे आके इन सारी चीजों को नोट डाउन करते हुए इस क्वेश्चन को क्या कर दीजिए, खत्म कर दीजिए। चलिए, तो साइड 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 Congruency पे हमने यहां पे तीसरा एग्जाम्पल खत्म किया है, पर वीडियो यहां पे खत्म नहीं होगी क्योंकि अब आएगा साइड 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 Congruency पे कौन सा एग्जाम्पल, हमारा एग्जाम्पल नंबर चार इस पर्टिकुलर वीडियो का। तो देखिए एग्जाम्पल कहता है आपसे इन फिगर, भाई किस फिगर की बात चल रही है, तो इस फिगर की बात चल रही है AB is equal to AC, AB जो है आपके AC के बराबर है, बहुत अच्छी बात है। D is the point in the interior of triangle ABC, भाई इंटीरियर का मतलब क्या होता है, अंदर। तो यहां पे जो D वाला पॉइंट है ना, ये आपके ABC वाले ट्रायंगल के कहां है, अंदर है, इंटीरियर में है। चलो आगे बढ़ते हैं। Such that angle DBC is equal to DCB। अब उसने दिया है कि जो आपका एंगल DBC है वो DCB के बराबर है। ये जो छोटा सा एंगल है ना, ये छोटा सा एंगल है DBC और ये जो छोटा सा एंगल है ना, ये है आपके पास DCB। ये दोनों एंगल क्या है, आपस में बराबर है। Prove that AD bisects angle BAC of triangle ABC। और आपको प्रूव करना है कि ये जो AD है ये बाइसेक्ट करता है। भाई किसको बाइसेक्ट करता है, तो आपके एंगल BAC को बाइसेक्ट करता है। यानी कि क्वेश्चन प्रूफ का आ चुका है, हमें गिवन टू प्रूफ प्रूफ सारी बातें लिखनी पड़ेंगी। चलिए तो लिखते हैं। तो शुरुआत हम करेंगे गिवन से, यानी कि क्या चीजें हमें क्वेश्चन में दी गई है। तो हमें क्वेश्चन में सबसे पहले यह दिया गया है कि भाई हमारे पास एक ट्रायंगल है एबीसी, ऐसा लिख लो, हमारे पास एक ट्रायंगल है एबीसी। इसमें हमें दूसरा पॉइंट ये दिया गया है कि इसमें जो एबी है ये किसके इक्वल है, ये आपके एसी के इक्वल है। ये सेकंड पॉइंट हो गया। इसके आगे क्या गिवन है, इसके आगे ये इंटीरियर वाली बात मत लिखो कि पॉइंट इंटीरियर में है, वो तो दिखाई भी पड़ता है। और तीसरी बात आपको ये गिवन है कि आपका जो एंगल डीबीसी है ये इक्वल है आपके एंगल डीसीबी के। कौन सा एंगल किसके इक्वल है, तो जो डीबीसी वाला एंगल है वो आपके डीसीबी वाले एंगल के इक्वल है।
गिवन की बात जब आपने कर ली, फिर आते हो किस पे, फिर आते हो टू प्रूव पे। टू प्रूव में यानी कि क्या चीज आपको करनी है प्रूफ। तो आपको प्रूव करना है कि जो एडी है बाइसेक्ट करता है आपके एंगल बीएसी को। तो इसको लिख दो कि भाई आपको यह प्रूव करना है कि एडी बाइसेक्ट्स एंगल ए, नहीं, एडी बाइसेक्ट्स एंगल बीएसी, ऐसा आपने यहां पे लिख दिया। अब गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया, अब क्या आएगा, अब आएगा आपके सामने प्रूफ। तो देखिए लिख देते हैं यहाँ पे प्रूफ। तो यहाँ पे लिख के कोई फायदा है नहीं क्योंकि अपने को बड़ी जगह की जरूरत पड़ेगी कि यहीं पे कर लें, यहीं पे कर लें, चलो आ जाओ यहीं पे करते हैं भाई। तो यहाँ पे अपन ने लिखा प्रूफ, यानी कि कैसे करेंगे हम इसको प्रूफ। मैं आपका ध्यान जो है बहुत ही छोटे से एक ट्रायंगल पे अट्रैक्ट करना चाहता हूं। सर किस पे अट्रैक्ट करना चाहते हो? एक ट्रायंगल पे अट्रैक्ट करना चाहते हो। सर कौन सा ट्रायंगल? तो ये वाला जो ट्रायंगल जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं आपके सामने, मैं इस ट्रायंगल पे आपका ध्यान खींचता हूं। क्या नाम है इस ट्रायंगल का? इस ट्रायंगल का नाम है डीबीसी। तो आप इस ट्रायंगल को सेपरेटली बना लीजिए। चलिए तो इस ट्रायंगल को हम क्या करेंगे, हम इस ट्रायंगल को यहां पे सेपरेटली बनाएंगे। ये पॉइंट हो गया आपके पास डी, ये पॉइंट हो गया आपके पास बी और ये पॉइंट हो गया आपके पास सी। हमने उस छोटे से ट्रायंगल को सेपरेटली बना लिया। सर सेपरेटली बनाने के पीछे रीजन क्या है, जरा ये भी समझाओ। तो आपको गिवन था कि एंगल डीबीसी जो है आपके एंगल डीसीबी के इक्वल है। भाई एंगल डीबीसी यानी कि ये वाला जो एंगल है ये एंगल डीबीसी है और ये वाला जो एंगल है ये एंगल डीसीबी है। ये दोनों एंगल्स क्या हैं आपस में इक्वल हैं। तो हम यहां पे लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि इन ट्रायंगल, ट्रायंगल का नाम क्या रखना चाहते हो, ट्रायंगल का नाम रख दो डीबीसी। इन ट्रायंगल डीबीसी आपका जो एंगल डीबीसी है ये इक्वल है किसके, आपके एंगल डीसीबी के। और एंगल इक्वल है इसका मतलब क्या भाई, एंगल इक्वल है इसका मतलब ये कि ये जो ट्रायंगल डीबीसी है ना, मालूम है कौन सा ट्रायंगल है, ये हो गया एक आइसोसेलेस ट्रायंगल। कौन सा ट्रायंगल हो गया भैया, ये हो गया एक आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल में खास बात होती है, जब एंगल इक्वल होते हैं तो उनके ऑपोजिट साइड्स भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यहां पे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या है, इक्वल है। भाई एंगल इक्वल है तो इनके ऑपोजिट साइड भी क्या है, इक्वल है। तो इस एंगल का ऑपोजिट साइड कौन सा साइड, ये वाला साइड, जिस साइड का नाम क्या है, जिस साइड का नाम है आपके पास सीडी। और इस एंगल के ऑपोजिट साइड कौन सा साइड, भाई ये वाला साइड जिसका नाम है बीडी। यानी कि आप लिख सकते हैं कि आपका जो बीडी वाला साइड होगा आपके सीडी वाले साइड के बराबर होगा। तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, हम यहां पे लिखेंगे कि भाई हमारा जो बीडी वाला साइड है वो किस वाले साइड के बराबर है, वो हमारे सीडी वाले साइड के बराबर है। और ये जो हमने प्रूफ किया है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। अब आप सर कैसे करोगे, जो चीज प्रूफ करनी है वो चीज तो आपने अभी तक बात करी नहीं।
उस चीज को प्रूव करने के लिए ना मुझे दो और छोटे-छोटे triangles बनाने पड़ेंगे। जरा मैं उसको हाईलाइट करके आपको दिखाता हूं। तो जो मैं सबसे पहले छोटे ट्रायंगल की बात कर रहा हूं वो ये वाला ट्रायंगल, ये लीजिए, मैंने ये जो छोटा सा ट्रायंगल बनाया है ना, ट्रायंगल का नाम है एबीडी या एडीबी, जो भी आपको सूटेबल नेम लगे आप डाल दीजिए, मैं एडीबी बोलूंगा। तो चलो इसको अपन अगले पेज में बनाते हैं। मैं बात कर रहा हूं इस छोटे से ट्रायंगल की जो हमने अलग से बनाया है। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट डी है, ये पॉइंट बी है। क्या हमने सही पॉइंट्स लिए? तो हाँ जी, हमने सही पॉइंट लिए। इसी में एक और छोटा सा ट्रायंगल है जो मैं कंस्ट्रक्ट करना चाहता हूं। कौन सा ट्रायंगल? वो देखो, वो ये वाला ट्रायंगल मैं कंस्ट्रक्ट करना चाहता हूं। अगर आप इसको नाम से बुलाएंगे तो आप इसको एडीसी बुला सकते हैं। चलिए तो अगले पेज पे आके हम इसको भी बना लेते हैं। भैया ये एडीबी हो गया और एडीसी अगर बनाओगे तो ये वाला जो ट्रायंगल है ये कौन कहलाएगा? ये आपके पास एडीसी कहलाएगा। अब पूरा फोकस जो है आप बस इन दोनों triangles पे दीजिएगा, एकदम पूरा फोकस। कुछ बातें क्वेश्चन में स्टार्टिंग में ही गिवन थी, उनको भी यूज करेंगे। इन दोनों ट्रायंगल में क्या कोई साइड कॉमन है? जी हां सर, यहां पे जो एडी वाला साइड है या आपके एडी वाले साइड के क्या है? कॉमन है। कुछ और गिवन था क्या? जी सर, एक और चीज गिवन थी कि आपका जो एबी है वो एसी के कॉमन है। कौन किसके कॉमन है भाई? आपका जो एबी वाला साइड है या आपके एसी वाले साइड के क्या है? कॉमन है। एक और चीज मैंने अभी अभी प्रूफ की थी कि मेरा जो बीडी वाला साइड है वो मेरे सीडी वाले साइड के क्या है? इक्वल है, क्योंकि वो छोटा सा ट्रायंगल क्या हो रहा था? आइसोसेलेस हो रहा था। तो अभी अभी मैंने ये प्रूफ किया था कि यहां पे जो बीडी वाला साइड है ये मेरे सीडी वाले साइड के क्या है? इक्वल है। तो आपको ऐसा नहीं लगता है क्या इन दोनों ट्रायंगल में तीनों साइड बराबर हैं, तीनों करस्पॉन्डिंग साइड बराबर हैं, इसलिए हम साइड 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 लगा सकते हैं? सर बिल्कुल ऐसा महसूस तो हमें होता है। तो हम इसको दिखाएंगे कैसे, उसको लिख लेते हैं जरा। हम लिखेंगे इन ट्रायंगल, भाई कौन सा ट्रायंगल? पहला ट्रायंगल है हमारे पास एडीबी और दूसरा ट्रायंगल कौन सा है? दूसरा ट्रायंगल है हमारे पास ADC. In triangle ADB and triangle ADC. Triangles का नाम कैसे रखते हैं ये बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है। तो हम बात करेंगे ट्रायंगल एडीबी की, हम बात करेंगे ट्रायंगल एडीसी की। इन दोनों ट्रायंगल में फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो एडी वाला साइड है ये आपके एडी वाले साइड के क्या है? बराबर है। और ये कैसे बराबर है? तो भैया कॉमन साइड है, तो ब्रैकेट में यहां पे कॉमन आप लिख सकते हैं। इसके बाद में आप देख सकते हैं कि भैया जो आपका बीडी वाला साइड है या आपके सीडी वाले साइड के बराबर है। बीडी सीडी के बराबर कैसे है? तो हमने ही प्रूव किया था, यानी कि प्रूव्ड, क्या लिख देंगे आप? प्रूव्ड अबव, ऐसा लिख देंगे ना, तो बात जो है बन जाएगी। एंड फाइनली आप लिख सकते हैं कि भैया आपका जो एबी वाला साइड है वो आपके एसी वाले साइड के बराबर है। कैसे बराबर है? तो ये हमें क्वेश्चन में गिवन था। तो बस लीजिए, तीनों ट्रायंगल, मतलब दोनों ट्रायंगल के तीनों कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल हो चुके हैं। तो बस ये साइड हो गया, ये साइड हो गया, ये साइड हो गया, यानी कि साइड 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 Congruency लग जाएगी। तो आप लास्ट में लिखेंगे कि by side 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 congruency आपका जो ट्रायंगल है, कौन सा ट्रायंगल, आपका जो ट्रायंगल एडीबी है, ये ट्रायंगल एक्चुअली कॉन्ग्रुएंट है आपके ट्रायंगल एडीसी के। आपका जो एडीबी वाला ट्रायंगल है या आपके एडीसी वाले ट्रायंगल की क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। क्या सर इससे हमने क्वेश्चन को प्रूफ कर लिया? नहीं, इससे आपने क्वेश्चन को प्रूफ नहीं किया, पर आपको यहां पे सीपीसीटी लगाने का मौका मिल गया। भाई जानते हो ना, दो ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उनमें सीपीसीटी यानी कि corresponding parts of congruent triangle लगता है। अभी सारी बातें साइडों की इक्वालिटी के बीच में हुई थी, अब बातें होंगी एंगल की इक्वालिटी में, तो हम यहां पे लगाएंगे सीपीसीटी या फिर कह लो corresponding parts of congruent triangle. ठीक है, ऐसे शॉर्ट फॉर्म में अपन उसको सीपीसीटी लिखते हैं। तो सर सीपीसीटी में लिखोगे क्या, ये भी तो समझाओ। तो सीपीसीटी में मेरा मूड ये है कि मैं इस एंगल और इस एंगल को क्या कर दूं, बराबर कर दूं। और हो भी सकते हैं भाई, जब ये साइड इसके इक्वल है, ये वाला साइड इसके इक्वल है, ऐसे क्रॉस में देखो, ये फर्स्ट क्रॉस वाला साइड, ये फर्स्ट क्रॉस वाला साइड, ये सेकंड क्रॉस वाले साइड, ये सेकंड क्रॉस वाले साइड, ये जो एंगल है फर्स्ट क्रॉस और सेकंड क्रॉस वाले के बीच में आता है, और ये जो एंगल है ये भी फर्स्ट क्रॉस और सेकंड क्रॉस के बीच में आता है। भाई दोनों केस में ये दोनों एंगल्स जो है उनकी पोजीशन क्या है, सेम है ना, तो दोनों एंगल्स क्या होंगे, इक्वल होंगे सीपीसीटी से। अब इसको यहां पे लिखित में कैसे दिखाएं सर, आप तो हमें ये बताओ। तो देखो मैं यहां पे ये वाला जो एंगल है ना, इस एंगल का नाम रखता हूं बीएडी। रख सकते हैं बीएडी की नहीं रख सकते, पहले तो ये देख लो। अगर इस एंगल का नाम बीएडी रखोगे तो रख सकते हैं, बी इधर आएगा, ए बीच में है, डी इधर है, तो ये एंगल जो है अपना बीएडी बन जाएगा। और इस तरफ क्या रखोगे, सीएडी रख दोगे। हाँ भाई बिल्कुल सही बात है, बीएडी और सीएडी ये दोनों एंगल क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे बाय सीपीसीटी हमारा जो एंगल बीएडी है ये एंगल हमारा इक्वल हो जाएगा हमारे एंगल सीएडी के। कौन किसके इक्वल हो गया, तो बीएडी वाला एंगल हमारे सीएडी वाले एंगल के क्या हो गया, इक्वल हो गया। और एक बार जब ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, क्या हम वहां तक पहुंच गए? सर पहले ये तो बताओ कि हमें पहुंचना कहां था। तो हमें यह प्रूफ करना था कि एडी बाइसेक्ट करता है एंगल बीएसी को। अब एडी बीएसी वाले एंगल को कब बाइसेक्ट करेगा, तो इसके लिए ओरिजिनल डायग्राम को जरा आप यहां पे बनाइए। तो अगर आप ओरिजिनल डायग्राम को बनाते हैं तो ये पॉइंट ए था, ये पॉइंट बी था, ये पॉइंट सी था, और यहां कहीं आके आपके पास पॉइंट डी था। मैं बाकी पोर्शंस को नहीं बना रहा हूं इंटेंशनली क्योंकि उसकी जरूरत मुझे नहीं है। अभी अभी हमने ये प्रूव किया है कि हमारा एंगल बीएडी हमारे एंगल सीएडी के बराबर है। भाई इस डायग्राम में आपको बीएडी कहां पे दिखता है, तो आप बोलेंगे सर ये जो एंगल है आपके पास बीएडी बनता है, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। और फिर आप कहेंगे कि सर ये वाला जो एंगल है आपके पास सीएडी बनता है, ये भी आप बिल्कुल सही कर रहे हैं। अगर ये एडी हमारे एंगल बीएसी को करेगा बाइसेक्ट, वापस से मेरी बातों को गहराई से सुनिएगा, अगर ये एडी मेरे एंगल बीएसी को करेगा बाइसेक्ट तो जो बीएडी वाला एंगल है वो सीएडी वाले के क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। भाई बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है, एक चीज को दो बराबर हिस्सों में बांटना।
जैसे कि मान लो मेरे पास एक पिज्जा का टुकड़ा है, उसको मैं बीचों बीच काट दूं तो दो बराबर हिस्सों में बट गए एकदम एग्जैक्टली सेम एरिया के, तो उसको बाइसेक्ट कहते हैं। जब आप एंगल को बाइसेक्ट करते हो तो ये पूरा एंगल कौन सा था, पूरा एंगल आपके पास बीएसी था, पर ये जो पूरा एंगल बीएसी था इसको एडी ने दो हिस्सों में बांटा, एक बीएडी और एक किसमें, सीएडी। और इंटरेस्टिंग चीज ये है कि भैया हमारा बीएडी और हमारा सीएडी क्या है, इक्वल है। अगर हमारा बीएडी, अगर हमारा ये बीएडी हमारे सीएडी के क्या है, इक्वल है, तो हम कह सकते हैं कि जो एडी ने है हमारे एंगल बीएसी, यानी पूरा एंगल क्या होगा, पूरा तो बीएसी होगा ना, बी है ए है सी है, पूरा एंगल तो बीएसी होगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारा भैया बीएडी जो है सीएडी के बराबर है, इसलिए हमारे एडी ने क्या कर दिया, तो हमारे एडी ने बाइसेक्ट कर दिया। किसको बाइसेक्ट कर दिया, तो उसने बाइसेक्ट कर दिया इस पूरे एंगल को, जो कि एंगल बीएसी आपके सामने है। और इस तरीके से आपका क्वेश्चन हो चुका है खत्म। तो जो चीज प्रूव करनी थी वो चीज आपने प्रूव कर दी है। और इंटरेस्टिंग ये है कि आपने साइड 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 Congruency लगाया है, क्योंकि ये वीडियो फोकस किस पे कर रही थी, तो ये वीडियो फोकस थी आपके साइड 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 Congruency पे, और आपने उसी चीज को अप्लाई किया है। अब फटाफट मैं आपको मौका देता हूं चीजों का स्क्रीनशॉट लेने का, चीजों का लिखने का, उसको कर लो और इस क्वेश्चन को अपन हटा देते हैं। यहां से करिएगा, सारी चीजें लिखिएगा, कुछ भी लीव मत करिएगा। जो भी काम मैंने किया आप भी वो काम करिए। अगर इसको लिख लिया है तो इसको हटा दो, फिर यहां पे कूद के आके इन सारी चीजों को भी आप नोट डाउन कर लो। चलो बहुत बढ़िया, तो अपन ने ये एक और एग्जाम्पल समाप्त कर दिया है। ये चौथा एग्जाम्पल था अपने इस वीडियो का। अब अपन बढ़ते हैं एक और एग्जाम्पल, यानी कि इस वाले एग्जाम्पल पे। अब ये वाला जो एग्जाम्पल है बड़ा ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, क्योंकि यहां पे उन्होंने डायग्राम में बातें ही नहीं की, उन्होंने आपको डायग्राम बना के ही नहीं दिया। अब आपको क्वेश्चन का स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ना है, एक प्रॉपर डायग्राम बनाना है और फिर बातें करनी है जो आपसे करवाना चाहते हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन के स्टेटमेंट को हम पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन का स्टेटमेंट कहता है if two isosceles triangle have a common base, अगर दो आइसोसेलेस ट्रायंगल का बेस कॉमन है। भाई आइसोसेलेस ट्रायंगल समझते हो तुम, ऐसा ट्रायंगल जिसमें ये दो साइड इक्वल हो या दो एंगल इक्वल हो, इनफैक्ट दोनों साइड और उनके ऑपोजिट वाले एंगल्स इक्वल होते हैं। तो if two isosceles triangle having common base, दो आइसोसेलेस ट्रायंगल हैं जिनका बेस क्या है, कॉमन है, ठीक है। उसके बाद prove that the line joining their vertices bisect them at right angle. तो अब आपके पास थे दो आइसोसेलेस ट्रायंगल, इन दो आइसोसेलेस ट्रायंगल का था एक कॉमन बेस।
आपने इन दोनों आइसोसेलेस ट्रायंगल के वर्टाइसेस को किया ज्वाइन। जब उन दोनों वर्टाइसेस को किया आपने ज्वाइन, तो आपको प्रूफ करना है कि जो लाइन बनेगी जो वर्टाइसेस को ज्वाइन करती है वो आपके बेस को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, और ऐसे वैसे बाइसेक्ट नहीं करती, 90 डिग्री पे वो बाइसेक्ट करती है। तो पहले तो इन बातों से एक डायग्राम बनाओ, डायग्राम से वो स्ट्रक्चर, भाई देखो प्रूफ करना है तो गिवन टू प्रूफ सारी बातें आपको लिखनी पड़ेंगी। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम शुरू करेंगे। देखिए शुरुआत करेंगे हम डायग्राम को बनाने से। तो एक प्रॉपर डायग्राम अपन यहां पे बनाते हैं। अब यहां पे ना दो केसेस होते हैं, क्योंकि ये जो कॉमन बेस है, ये कॉमन बेस तो हो जाएगा, पर कॉमन बेस पे आइसोसेलेस ट्रायंगल जैसे बनेंगे वो बनाने के दो अलग-अलग तरीके हैं। तो मैं दोनों केसेस के डायग्राम आपसे साथ में शेयर करता हूं। पहला केस, मान लो ये ऊपर वाला हमने ट्रायंगल बनाया, ठीक है, ये ऊपर वाला ट्रायंगल है आपके पास एबीसी, ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है। इस ऊपर वाले ट्रायंगल के लिए हमने एक ट्रायंगल नीचे बना दिया आइसोसेलेस, उसका नाम रख दिया डीबीसी। तो भाई एबीसी भी आइसोसेलेस है, डीबीसी भी आइसोसेलेस है। सर कैसे आइसोसेलेस है? ऐसे आइसोसेलेस है कि जो एबी है आपके एसी के बराबर है और जो डीबी है आपके डीसी के बराबर है, इसलिए ये ट्रायंगल क्या हो गए, ऊपर वाला भी आइसोसेलेस, नीचे वाला भी आइसोसेलेस और बीच में कॉमन बेस। अब यहीं पे डायग्राम में हल्का सा मॉडिफिकेशन करके केस टू बनाया जा सकता है, तो जरा मैं केस टू डिस्कस कर दूं आपसे। तो यहां पे आप पहला ट्रायंगल ऊपर बना लीजिए ऐसा, मान लीजिए आपने बना दिया एबीसी ट्रायंगल, आइसोसेलेस है, मतलब एबी जो है आपके एसी के बराबर है, और ये जो बीसी बेस है इसी बेस पे दूसरा बनाना है, लेकिन उसको नीचे ना बना के ऊपर ही बना दो, यानी कि दूसरा ट्रायंगल जो है आपने कुछ ऐसा बना दिया और इस पॉइंट का नाम आपने आज क्या रख दिया, डी रख दिया, और यहां पे जो डीबी है किसके इक्वल है, आपके डीसी के इक्वल है। तो यहां पे ये दो पॉसिबल केसेस, ये दो पॉसिबल डायग्राम जो है आपसे जनरेट किए जाने चाहिए, ठीक है। दोनों में देखो ना, आइसोसेलेस है, कॉमन बेस है, उसमें भी आइसोसेलेस है और कॉमन बेस है। अब यहां पे मान लीजिए कि आपने इसको डिक्लेयर कर दिया केस वन और आपने इसको डिक्लेयर कर दिया केस टू, तो मेरा सजेशन हमेशा रहता है कि आप केस वन और केस टू दोनों को अलग-अलग प्रूफ करो। चलो तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम केस वन को यहां पे प्रूफ करते हैं। आ जाओ, किसको प्रूफ करेंगे, सबसे पहले केस वन को अपन प्रूफ करेंगे। तो केस वन में भी हमें गिवन टू प्रूफ सारी बातें लिखनी पड़ेगी, या फिर उससे इंटरेस्टिंग तरीका क्या है, नहीं ऐसा ही करो, केस वन में भी गिवन टू प्रूफ सारी चीजें अपन लिखते हैं। तो केस वन के लिए आप क्या लिखेंगे, केस वन के लिए, या फिर हल्का सा स्मार्ट वर्क करते हैं, रुक जाओ, हल्का सा स्मार्ट वर्क करते हैं जिससे अपनी मेहनत बचेगी। यहां पे आप केस मत डिक्लेयर करो, ठीक है, यहां पे मत केस डिक्लेयर करो, यहां पे तो डायरेक्ट आप गिवन लिखो और गिवन में ऐसा लिखना, कैसा लिखना, आप ऐसा लिखना कि ट्रायंगल एबीसी ये जो है आपके पास आइसोसेलेस है, एकदम ध्यान से देखना, ट्रायंगल एबीसी जो है आइसोसेलेस है और ट्रायंगल डीबीसी, डीबीसी है ना, हाँ एबीसी आइसोसेलेस है और डीबीसी भी क्या है, आइसोसेलेस है, बहुत बढ़िया। और ऐसा लिखने के बाद इसमें लिखना इन दोनों के बीच में बीसी क्या है, इनका कॉमन बेस है। अगर आप ऐसे लिखते हैं ना तो यहां पे इस गिवन ने दोनों ही केस के लिए गिवन का काम कर लिया, क्योंकि इसमें हमने कहीं ये तो बोला नहीं कि एक ट्रायंगल नीचे है दूसरा ट्रायंगल ऊपर है, बस ये लिखा, इसने इंप्लाई कर दिया कि भैया केस वन भी हो सकता है और केस टू भी हो सकता है। तो गिवन लिखने के बाद बात आती है टू प्रूफ की। तो टू प्रूफ में करना क्या है प्रूफ, तो टू प्रूफ में आपको प्रूफ करना है कि जब आप इन वर्टाइसेस को ज्वाइन करते हैं, क्या बोला था मैंने, जब आप आइसोसेलेस ट्रायंगल के वर्टाइसेस को ज्वाइन करते हैं तो आपने यहां पे ए और डी को क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, यहां पे भी आपने ए और डी को क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, और इसको थोड़ा सा इस केस में आपको एक्सटेंड करना पड़ेगा। तो आपको यह प्रूफ करना था कि जब आपने वर्टाइसेस को ज्वाइन किया तो ये जो पॉइंट बना, मान लो इस पॉइंट को अगर आप ई बोलते हो तो ये जो लाइन है एडी, एकदम ध्यान से सुनना, ये जो लाइन है एडी, ये लाइन एडी परपेंडिकुलर भी है और लाइन एडी आपके बीसी को बाइसेक्ट भी करती है। यहां पे भी अगर आप इस पॉइंट को ई डिक्लेयर कर देते हैं तो आपको यह प्रूफ करना है कि जो लाइन एई है ये आपके परपेंडिकुलर भी है और आपके बीसी बेस को बाइसेक्ट भी करते हैं। यानी एक ही समय पे दो दो बातें चल रही हैं। कौन सी दो बातें चल रही हैं कि भैया जब वर्टाइसेस को ज्वाइन किया हमने तो जो लाइन बनती है वो हमारे बेस को बाइसेक्ट भी करती है, हमारे कॉमन बेस को। बेस कौन सा है, कॉमन बेस, उसकी बात चल रही है, हमारे कॉमन बेस को बाइसेक्ट भी करती है और हमारे कॉमन बेस पे परपेंडिकुलर भी है। पहले केस में भी और दूसरे केस में भी हमें यह प्रूफ करना है। अब इस बात को साथ में लिखोगे कैसे, तो थोड़ा सा दिमाग और लगा लो। भैया बेस के परपेंडिकुलर है और बेस को बाइसेक्ट भी करती है, तो परपेंडिकुलर भी है बाइसेक्ट भी करती है, यानी कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। क्या प्रूफ करना है आपको, यह प्रूफ करना है कि जो आपने एडी लाइन बनाई है या आपके बीसी का क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। क्या है आपके बीसी का, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। तो आप यहां पे क्या लिखेंगे टू प्रूव में, आप टू प्रूव में लिखेंगे कि AD is perpendicular bisector of BC, AD is perpendicular bisector of BC, AD is perpendicular bisector. भाई किसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो आपके बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होना चाहिए, ऐसा आपको करना है प्रूफ। चलो भाई, तो गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया। अब आ सकते हैं हम कहां पे, अब आ सकते हैं हम प्रूफ पे। और प्रूफ जब आप करेंगे ना तब आप दो केसेस लेंगे, आप केस वन भी सॉल्व करेंगे और आप केस टू भी सॉल्व करेंगे। चलिए, तो दोनों केसेस को हम सेपरेटली सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे प्यारे से केस वन की। तो अगर आप केस वन की बात करेंगे तो केस वन का डायग्राम अलग बनेगा। चलो भाई, केस वन का डायग्राम अलग से अपन बनाते हैं। तो केस वन का डायग्राम कुछ इस प्रकार से था, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, और ये ऐसे आके ऐसे आके ये आपके पास कौन सा पॉइंट है, डी पॉइंट है, ऐसा है ना। यहां पे आपने ए और डी को क्या कर दिया है, ज्वाइन कर दिया है, ठीक है। चलो बढ़िया, अब देखना मेरा दिमाग देखना, दिमाग से आपको चीजें समझ में आएंगी। ये कौन सा पॉइंट था, ये आपके पास ई वाला पॉइंट था। मेरा पहला सजेशन ये है कि इसमें दो ट्रायंगल सेलेक्ट करो। सर कौन से दो ट्रायंगल सेलेक्ट करें, तो कौन से दो ट्रायंगल सेलेक्ट करें, सही बात है। पहला ट्रायंगल जो मैं आपको कहूंगा सेलेक्ट करने के लिए वो ये वाला ट्रायंगल है, मैं आपको बना के दिखाता हूं। ये ट्रायंगल मैं कह रहा हूं, आप ए बी डी ट्रायंगल को सेलेक्ट करिए। कौन से ट्रायंगल को सेलेक्ट करिए आप, आप ए बी डी ट्रायंगल को सेलेक्ट करिए। और एक और ट्रायंगल मैं सेलेक्ट करूंगा, वो ये वाला ट्रायंगल होने वाला है। इस ट्रायंगल का नाम है ए सी डी। कौन सा ट्रायंगल, ये दूसरा ट्रायंगल सेलेक्ट करिए आप ए सी डी। तो यहां पे आपने दो ट्रायंगल्स बनाए, एक बनाया आपने ए बी डी और एक बनाया आपने ए सी डी। आप इसको ऐसा भी देख सकते हैं कि ये जो डायग्राम है, जो ए डी वाली लाइन है, इस एडी वाली लाइन से आपने समझ गए ना, दो हिस्सों में यूं यूं सेपरेट करके रखा है। जानबूझ के किया है मैंने, क्योंकि यहां से बातें बड़ी आसान हो जाएंगी। चलो करते हैं बातें। याद है आपको एक बात, क्या सर एबीसी वाला ट्रायंगल क्या था, आइसोसेलेस था। भाई एबीसी ऊपर वाला ट्रायंगल अगर आइसोसेलेस था, इसका मतलब एबी जो है किसके इक्वल होगा, एसी के इक्वल होगा। तो यहां पे जो एबी होगा हमारे एसी के इक्वल होगा, नो डाउट, बिल्कुल सही बात है सर। और सिमिलरली जो नीचे वाला ट्रायंगल डीबीसी था, इसमें जो डीबी होगा यह हमारे डीसी के इक्वल होगा। यस परफेक्टली सर, यानी कि जो डीबी होगा हमारे किसके इक्वल होगा, हमारे डीसी के इक्वल होगा। एंड लास्ट में अगर इन दोनों ट्रायंगल में देखोगे तो एडी वाला साइड और एडी वाला साइड क्या है, कॉमन है, यानी कि ये वाला साइड और ये वाला साइड क्या है, कॉमन है। तो इन दोनों ट्रायंगलों में आप नोटिस कर सकते हैं कि भैया तीन जो करस्पॉन्डिंग साइड हैं वो इक्वल हैं। जब तीन करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होंगे यानी कि हम साइड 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 Congruency लगा पाएंगे। तो हम यहां पे यही लिखेंगे, क्या लिखेंगे, इन ट्रायंगल। अब ट्रायंगल का नाम रखने में खेल है, पहले ट्रायंगल का नाम रख दो ABD, in triangle ABD and triangle, दूसरा ट्रायंगल कौन सा चूज करना चाहते हो, in triangle ABD and triangle ACD। तो आप ये दो ट्रायंगलों की बात कर रहे हैं, एबीडी वाला ट्रायंगल, एसीडी वाला ट्रायंगल। इस ट्रायंगल में सर क्या, तो भाई इस ट्रायंगल में सबसे पहला पॉइंट कि आपका जो एबी है वो आपके एसी के क्या है, बराबर है। दूसरा पॉइंट आपका जो बीडी है, अरे एबी एसी के बराबर कैसे आया, रीजन तो लिखा नहीं। तो सर एबी एसी के बराबर ऐसे आया क्योंकि हमारा ट्रायंगल एबीसी क्या था, आइसोसेलेस था। तो आप यहां पे मेंशन कर दीजिए कि एबी एसी के बराबर इसलिए है because triangle ABC क्या है आपके पास, आइसोसेलेस ट्रायंगल है।
और सिमिलरली आप लिख सकते हैं कि जो आपका BD होगा वो आपके CD के बराबर होगा। और उसमें भी रीजन क्या लिखोगे, उसमें रीजन ये लिखोगे जो नीचे वाला ट्रायंगल DBC बनता है वो DBC क्या है भैया, वो DBC भी आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है। एंड फाइनली हम कह सकते हैं कि हमारा जो AD वाला साइड है वो हमारे AD वाले साइड के बराबर होगा क्योंकि वहां पे कॉमन साइड बनता है। तो बस तीन बातें हो गई और तीन बातें हो गई तो साइड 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 लगाना तो बनता है। तो यहीं पे साइड में लिख देते हैं हम, भाई साइड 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 लगा रहे हैं तो साइड में लिखेंगे, हम लिखेंगे by side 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 congruency. ये दोनों triangles क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट। कौन से दो ट्रायंगल, आपका जो ट्रायंगल ABD होगा ये कॉन्ग्रुएंट होगा, किसके कॉन्ग्रुएंट होगा, तो भाई आपके ट्रायंगल ACD के कॉन्ग्रुएंट होगा, ऐसा आप कह सकते हैं। सर हमें कॉन्ग्रुएंट तो प्रूव ही नहीं करना था, सर हमें यह प्रूव करना था कि जो AD है ना हमारे BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। सर वो तो आपने प्रूव किया नहीं, अब उसको करेंगे ना, थोड़ा सा सीपीसीटी लगाते हैं। अब सर सीपीसीटी इसमें लगाओगे तो लगाओगे कैसे ये बताओ। तो इन दो ट्रायंगल में फोकस करना, मैं बात करता हूं इन दो ट्रायंगल में इस एंगल की और इस एंगल की। किस एंगल की बात करता हूं मैं, मैं बात करता हूं इस छोटे से एंगल की और इस छोटे से एंगल की। तो अगर यहां पे सीपीसीटी लगाते हैं भैया दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, तो ऑब्वियस सी बात है उनके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स होंगे वो भी इक्वल होंगे। तो यहां पे हम लिखेंगे बाय सीपीसीटी यानी corresponding parts of congruent triangle. यहां पे कौन सा एंगल है, ये एंगल है BAD, ये एंगल कौन सा है BAD। तो हम लिखेंगे कि हमारा जो एंगल BAD होगा ये बराबर होगा, किसके बराबर होगा, ये कौन सा एंगल बनेगा CAD। अगर तुमने इधर BAD लिया है तो इधर क्या ले लो, इधर CAD ले लो। तो तुम लिखोगे कि तुम्हारा एंगल BAD बराबर होगा तुम्हारे एंगल CAD के, ऐसा तुम लिख दोगे। और ऐसा लिखने के बाद ऐसा इसको क्लोज कर दो कि हाँ यार बात तो सही बोली है सर ने, कोई परेशानी की बात नहीं है। सर अभी भी ये बात कहां प्रूव हुई कि ये जो लाइन AD है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, होगी प्रूव, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। अब इतनी मेहनत आपने कर ली है तो मैं सोचता हूं ना थोड़ा सा क्वेश्चन को अपन और आगे बढ़ाते हैं। सर कैसे आगे बढ़ाते हैं जरा समझाओ। तो अब ना यहां पे इस डायग्राम पे फोकस करिए, ये जो छोटा सा डायग्राम है ना, ओरिजिनल जो डायग्राम था आइसोसेलेस ट्रायंगल वाला, उस पे फोकस करिए। यहां पे मैं दो triangles और आपको दिखाना चाहता हूं और मैं उनको बना के दिखाता हूं, आ जाइए। एक ट्रायंगल वैसे है AEB और दूसरा ट्रायंगल है AEC। तो मैं पहले इस पूरे डायग्राम को अगले पेज पे कंस्ट्रक्ट करूंगा और फिर वहां से अलग-अलग ट्रायंगल आपको निकाल के दिखाऊंगा। चलो आ जाओ अगले पेज पे। तो अगले पेज पे हम पूरे डायग्राम को वापस से जो है कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। ऐसा कुछ था, ये पॉइंट ए था, ये पॉइंट बी था, ये पॉइंट सी था एंड ये पॉइंट डी था और ऐसे जो ए डी था, ऐसा ही था। और ये पॉइंट क्या था, ये पॉइंट ई था। हाँ सर, कौन से आप डायग्राम्स कंस्ट्रक्ट कर रहे थे? तो एक ट्रायंगल जो छोटा सा मैं कंस्ट्रक्ट आपके लिए करता हूं वो है ए ई बी, ये वाला ट्रायंगल मैंने छोटा सा आपके लिए अलग से निकाला, दिख गया ए बी, ये है ए ई बी, ये वाला ट्रायंगल बनाया। अच्छा, यहां पे एक और छोटा सा ट्रायंगल मैं ले लेता हूं, ऑल्दो आपने गेस कर लिया होगा बिल्कुल सही। इस वाले ट्रायंगल की मैं आपसे बात करता हूं, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ई है, ये पॉइंट सी है, इस छोटे से वाले ट्रायंगल की मैं बात करता हूं। A E B, A E C, clear है? इन दोनों ट्रायंगल की बातें करें, चलो बढ़िया। अच्छा, एक और चीज यहां पे देख लो जरा, अभी अभी हमने प्रूव किया था कि हमारा एंगल बी ए डी हमारे एंगल सी ए डी के बराबर है। तो अगर इस डायग्राम में उस चीज को देखना चाहते हो तो कहां दिखेगा भैया? बी ए डी यानी कि इस एंगल की बात चल रही है, सी ए डी यानी कि इस एंगल की बात चल रही है, ये दोनों एंगल्स क्या है, आपस में इक्वल है, ऐसा हमने सीपीसीटी से प्रूफ किया है। और इसकी मतलब ये जो चीज अपन ने प्रूफ किया है ना, इसका काम आने वाला है इन दोनों ट्रायंगलों में। तो इधर ध्यान से फोकस से देखिए भाई, हम जानते हैं कि हमारा एंगल बी ए डी, ये जो पॉइंट है कौन सा पॉइंट है भाई, ये वाला जो पॉइंट है आपके पास डी वाला पॉइंट है ना, हम जानते हैं एंगल बी ए डी हमारे एंगल सी ए डी के बराबर है। पर अभी अगर इस डायग्राम में देखोगे तो बी ए डी वाले एंगल को क्या मैं बी ए ई लिख सकता हूं? कोई दिक्कत है क्या? इधर देखो बी ए डी ये पूरा एंगल है, पर इस बी ए डी को बी ए डी ना लिखने की जगह क्या मैं बी ए ई लिख सकता हूं? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हो। यानी कि ये जो एंगल है बी ए ई और इधर कौन सा एंगल था सी ए डी, सी ए डी को क्या मैं सी ए ई लिख सकता हूं? बिल्कुल सर लिख सकते हो। यानी कि ये वाला जो एंगल बी ए ई है ये आपके पास सी ए ई इसके क्या है, बराबर है। बिल्कुल सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक और छोटी सी बात है भाई, एबीसी वाला ट्रायंगल क्या था, आइसोसेलेस था, यानी कि एबी किसके बराबर था, एसी के बराबर था, यानी कि यहां पे एबी किसके बराबर था, एसी के बराबर था। और एक और छोटी सी बात है, यहां पे जो एई वाला साइड है ये एई वाले साइड के क्या है, कॉमन है। देखो ना इन दोनों ट्रायंगल में जो एई वाला साइड है क्या है, कॉमन है, यानी कि सर दो साइड है और उनके बीच में क्या है, एंगल है। भाई दो करस्पॉन्डिंग साइड है और उनके बीच में क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, यानी कि यहां पे साइड एंगल साइड वाली Congruency लगेगी। तो ऑल्दो ये जो वीडियो था examples on side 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 congruency था, पर ऐसा नहीं है। देखो साइड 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 तो लगा ही, पर साथ में साइड एंगल साइड को भी लगाना पड़ा एक क्वेश्चन को रीइंफोर्स या फिर कह लो अच्छे तरीके से सॉल्व करने के लिए। तो यहां पे हम लिखते हैं, क्या लिखते हैं, हम लिखेंगे इन ट्रायंगल, क्या रखोगे नाम triangles का, पहले ट्रायंगल का नाम रख दो इन ट्रायंगल बी ए ई, पहले ट्रायंगल का नाम बी ए ई, दूसरे ट्रायंगल का नाम इन ट्रायंगल बी ए ई एंड ट्रायंगल CAE। आपने इन दोनों triangles को चूज किया, BAE और CAE। ठीक है सर, चूज कर लिया। क्या इसमें, क्या इसमें सबसे पहली बात ये कि आपका जो AB है ये आपके AC के इक्वल है। सर इसका कुछ कारण मालूम है क्या जो AB AC के इक्वल है? जी हाँ मालूम है। AB AC के इसलिए इक्वल है बिकॉज आपका जो ट्रायंगल ABC था वो क्या था, वो आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल था। गलत तो नहीं बोल रहा हूं? नहीं सर सही बोल रहे हो। साथ में आपका जो एंगल BAE है वो इक्वल है आपके एंगल CAE के। अच्छा एक बात बताओ, BAE आपके CAE के क्यों इक्वल है? तो सर BAE जो है आपके CAE के इसलिए इक्वल है, उसके पीछे रीजन है। क्या रीजन है? तो सर आपने अभी प्रूव किया था कि जो BAD है वो किसके बराबर है? सर CAD के बराबर है, और उसी BAD और CAD से मैंने BAE और CAE बनाया है। तो यहां पे वही बात लिख देना, इसलिए इक्वल है क्योंकि आपका जो BAD है वो आपके किसके इक्वल है? आपके CAD के इक्वल है। ऐसे रीजनिंग लिखने से नंबर मिलते हैं, नंबर बढ़ते हैं। आगे last point but not the least point, आपका जो AE वाला साइड है या आपके AE वाले साइड के इक्वल होगा, बिकॉज यहां पे क्या बनता है, यहां पे आपके पास कॉमन साइड बनता है। यानी कि तीन बातें यहां पे आ चुकी है भाई, ये साइड है, आपके पास एंगल है, ये साइड है, यानी कि आप यहां पे साइड एंगल साइड कॉन्ग्रुएंस लगा सकते हैं। तो आप यहां पे लिखेंगे by side angle side congruence, by side angle side congruence कौन से दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे? तो आपका जो ट्रायंगल BAE है ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा आपके ट्रायंगल CAE के। तो भाई लो, हमने इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कर दिया। सर अभी भी आप मुद्दे तक नहीं पहुंचे, हमको ये नहीं प्रूव करना था कि BAE CAE के कॉन्ग्रुएंट है, हमें तो कुछ और ही बात प्रूव करनी थी। करेंगे उस बात को प्रूव, यहां पे हम सीपीसीटी लगाएंगे। कैसे सर समझाओ? तो देखना यहां पे मैं लगाता हूं जरा CPCT, corresponding parts of congruent triangle. तो अगर यहां पे सीपीसीटी लगाओगे तो सबसे पहले मैं दो साइड को पिक करता हूं आपको, जिससे मैं ये दिखा पाऊं कि आपका जो एडी वाला लाइन है ना, आपके बीसी को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। क्या प्रूफ करना था? परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्टर भी है। तो पहले बाइसेक्टर प्रूफ कर लें। चलो सर पहले बाइसेक्टर प्रूफ कर लो। तो अगर यहां पे फर्स्ट और थर्ड चूज करते हो, किसको? फर्स्ट और थर्ड चूज करते हो, तो आप लिख सकते हो कि आपका कौन सा साइड बनेगा भाई, आपका बीई साइड बनेगा। अब अगर इधर फर्स्ट और थर्ड चूज किया तो इधर भी फर्स्ट और थर्ड चूज करना पड़ेगा। तो आपने इधर बीई बोला तो इधर आप क्या बोलेंगे, इधर आप सीई बोलेंगे। यानी कि जो आपका बीई है वो किसके इक्वल है, आपके सीई के इक्वल है। ये हमने इस डायग्राम में देख लिया। कौन किसके इक्वल है भाई, आपका जो बीई है वो किसके इक्वल है, आपके सीई के इक्वल है। यानी कि ये बात तो प्रूव हो गई कि जो एडी है वो बाइसेक्ट करता है हमारे बीसी वाले साइड को। गलत बोल रहा हूं क्या? ये बात तो यहां पे प्रूव हो गई कि जो एडी है वो बाइसेक्ट करता है। क्या करता है? वो बाइसेक्ट करता है हमारे साइड बीसी को। कैसे बाइसेक्ट करता है सर? बाइसेक्ट कुछ ऐसे करता है कि जब एडी ने बीसी को काटा, कहां पे काटा? ई पे काटा, तो जो बीई वाला पॉइंट है आपके सीई वाले पॉइंट के क्या है? इक्वल है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो एडी है बाइसेक्ट करता है आपके बीसी को। अब एक और छोटी सी बात बच जाती है, छोटी सी बात सर, बात इतनी है कि ये प्रूफ कैसे करोगे कि यहां पे 90 डिग्री बनता है? उसके लिए मैं एंगल का सीपीसीटी लगाऊंगा। ये तो साइड का लगाया, अब एंगल का लगाता हूं। सर कौन से एंगल? तो इन्हीं दोनों ट्रायंगल में देखना, अभी मैंने क्या प्रूफ किया था कि भैया ये बीई वाला साइड सीई वाले साइड के इक्वल है। यहां पे एक एंगल बनता है AEB, कौन सा एंगल? AEB, और यहां पे एक एंगल बनता है AEC। दिख रहा है क्या? क्या ये दोनों एंगल इक्वल होंगे? जी हां सर इक्वल होंगे। जैसे कि साइड करस्पॉन्ड करते हैं, एंगल को भी क्या करना पड़ेगा? करस्पॉन्ड करना पड़ेगा। तो आप कहेंगे ये दोनों एंगल्स जो हैं, जो डबल डबल रिंग से बनाए हैं मैंने, ये आपस में क्या है? इक्वल है। तो हम यहां पे लिखेंगे आपका जो एंगल AEB है, आपका जो एंगल AEB है, ये आपके एंगल AEC के क्या होगा? इक्वल होगा। ऐसा आप बहुत ही अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। सर आपने एंगल इक्वल प्रूफ कर दिया, इससे ये कहां प्रूफ हुआ कि परपेंडिकुलर है? तो चलो उसको भी देखते हैं। अब एक बात बताओ मुझे, यहीं पे छोटे छोटे में देखना, अपन बातें करेंगे। एक बात बताओ मुझे, इस स्ट्रेट लाइन पे फोकस करो, कौन से पे? इस स्ट्रेट लाइन पे फोकस करो। भैया यहां पे कौन सा एंगल है? AEB। यहां पे कौन सा एंगल है? AEC, है ना। एक स्ट्रेट लाइन है, उस पे AEB है, AEC है। ऐसा करो अगले पेज पे आ जाओ, इधर देखो, मैं सिर्फ उतना ही पोर्शन बनाऊंगा जितनी मेरी जरूरतें हैं। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ई है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है। अभी अभी हम प्रूव कर चुके हैं कि जो हमारा बीई है ये हमारे सीई के क्या है? इक्वल है। और इसको एक्सटेंड करोगे तो यहां कहीं आपके पास डी है। हम जानते हैं कि इस तरफ कौन सा एंगल फॉर्म होता है, तो सर इस तरफ जो है एंगल AEB फॉर्म होता है, और इस तरफ कौन सा एंगल होता है, तो सर इस तरफ एंगल AEC फॉर्म होता है। ये दो एंगल फॉर्म होते हैं। भैया इन दोनों एंगल का सम कितना होगा? सर 180 डिग्री। क्यों 180 डिग्री? सर बीसी एक स्ट्रेट लाइन है, उस स्ट्रेट लाइन पे कितने भी एंगल्स बनाओ उनका सम 180 होता है। इनफैक्ट यहां पे तो दो एंगल हैं, जब दो एंगल का सम 180 हो स्ट्रेट लाइन पे, तो सर उसको एक प्रॉपर्टी आप कहा करते थे, लीनियर पेयर। कौन सी प्रॉपर्टी? लीनियर पेयर। तो हम बोलेंगे कि यहां पे अगर आप एंगल AEB और अगर आप एंगल AEC इन दोनों को कर देंगे ऐड, तो आपको कितना मिलेगा? आपको 180 डिग्री मिलेगा। और रीजन आप यहां पे लिख सकते हैं कि लीनियर पेयर के कारण। किसके कारण? आपके लीनियर पेयर के कारण। अब मेरी बात सुनो, क्या मैंने पिछले पन्ने पे ये प्रूफ किया था कि मेरा जो AEC वाला एंगल है AEB के इक्वल है? अभी प्रूफ किया था ना, देखो देखो कहां प्रूफ किया था मैंने। प्रूफ किया था कि मेरा AEB वाला एंगल मेरे AEC वाले के इक्वल है। तो भाई अभी अभी जब प्रूफ कर दिया है, क्या प्रूफ कर दिया है कि मेरा जो AEC वाला एंगल है वो मेरे एंगल AEB के क्या है, इक्वल है, है ना। तो यहां जो AEC है, क्या मैं इसकी जगह AEB रख दूं? हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो प्लेस करते हैं। तो हम AEB को अपनी जगह पे रहने देंगे, पर ये जो AEC है ना, इसकी जगह भी हम क्या रख देंगे, AEB रख देंगे, और सम हमें कितना मिलेगा, 180 डिग्री मिलेगा। अब यहां पे AEB है, यहां पे AEB है, भैया दो दो AEB यानी कि 2 टाइम्स ऑफ एंगल AEB बराबर कितना, बराबर 180 डिग्री। 2 को आप नीचे डिवाइड में भेज दीजिए, यानी कि आपका जो एंगल AEB होगा वो आपको 180 डिग्री डिवाइडेड बाय 2 से मिलेगा। जब 180 को 2 से डिवाइड करते हो तो आपका एंगल AEB आपको कितना मिलेगा, आपको यहां पे 90 डिग्री मिलेगा। क्या मिलेगा, AEB आपको 90 डिग्री मिलेगा। यानी कि ओरिजिनल डायग्राम में आइए भैया, ओरिजिनल डायग्राम कुछ इस प्रकार से था, ऐसा था, ऐसा था, ऐसा था, और ये कुछ ऐसा था। अगर पॉइंट्स मार्क करवा दूं तो ए था, बी था, ये सी था, ये डी था, और ये जो पॉइंट है आपके पास ई था। यहां पे कुछ बातें हो गई। सबसे पहली बात तो अभी अभी हमने ये प्रूव किया कि हमारा जो BE है वह हमारे किसके इक्वल है, हमारे CE के इक्वल है। और अभी अभी मैंने ये प्रूव कर दिया कि एंगल AEB कितना है, 90 डिग्री है। अब जरा ध्यान से देखो AD वाले लाइन को, भैया AD वाला लाइन बाइसेक्ट करता है BC को, देखो AD वाला लाइन बाइसेक्ट करता है BC को, जी सर, और AD वाला लाइन आपके BC के क्या है, परपेंडिकुलर भी है। तो भैया जब वो BC को बाइसेक्ट भी करता है और BC के परपेंडिकुलर भी है, यानी कि मेरा AD कौन है, BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। साथ में तो यही बोलेंगे ना, जब मेरा AD मेरे BC को बाइसेक्ट करता है, मेरा AD मेरे BC के परपेंडिकुलर है, तो साथ में कंबाइन करके क्या बोलोगे कि तुम्हारा जो AD है वो तुम्हारे BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। तो बस हम यहां पे बोलेंगे, अगर इसको आप सेकंड बोल दें, अभी थोड़ी देर पहले जब मैंने यहां पे प्रूव कर दिया था BE बराबर CE कि AD बाइसेक्ट BC, इसको आप फर्स्ट बोल दीजिए, तो आप लिखेंगे कि जब हमने 1 और 2 को किया कंबाइन, जब हमने 1 और 2 को किया कंबाइन, तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा AD है वो क्या है, वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है हमारे BC का। जो हमारा AD है वो क्या है, वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। किसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो हमारे BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। और इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन होता है खत्म। अरे सर ये तो आपने केस 1 खत्म किया, बिल्कुल सही गेस किया आपने, हमारे पास एक केस 2 भी था। सर हमें केस 2 को भी सॉल्व करना पड़ेगा एग्जाम में, क्या नहीं करना है? ये मेरी गारंटी है कि अगर आप केस 1 को, अगर ये सारी काम करने के बाद जब केस 1 पूरा प्रूव करते हो ना, तो केस 2 में आप सिंपल सा लिखना सिमिलरली, क्या लिखोगे केस टू में, similarly we can prove that AD will bisect BC and it will be perpendicular in case two also. इतना लिख दोगे आपको पूरे नंबर मिलेंगे। और अगर आपका मन ना हो कि नहीं नहीं सर कैसे इतना ही लिखे, हम तो करेंगे प्रूफ, तो प्रूफ करना है तो आप प्रूफ कर लीजिएगा। उसमें जो हिंट दे देता हूं मैं थोड़ा सा, आप उसमें साइड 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 Congruency का इस्तेमाल करेंगे तब जाके थोड़ा सा आसानी से काम कर पाएंगे। तो वो काम मैं आप पे छोड़ता हूं, बाकी केस वन आपके लिए मैंने पूरा सॉल्व कर दिया है। चलो अब मैं स्क्रीनशॉट लेने का यहां पे मौका देता हूं, आप सारी चीजों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। शुरुआत यहां से करिएगा और दिखाइएगा कि कैसे अलग-अलग केसेस बनते हैं, क्योंकि अगर इतना दिखा दोगे ना कि आपको समझ में आ गया कि दो केसेस बनते हैं, तो भी टीचर को समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई बच्चे को क्वेश्चन पढ़ के इतनी तो समझ में आ गई बात कि दो केसेस बनेंगे। इतना लिखने के बाद आप जरा यहां पे आ जाइएगा, यहां पे मत आइएगा, पहले पहले जो है यहां पे रुक जाओ, हाँ यहां से शुरुआत किया था अपन ने केस वन, यहां पे आओ, पहले पूरा लिखो कि केस वन कैसे किया, क्या क्या किया, सब कुछ लिखो, कुछ मत छोड़ो, स्क्रीनशॉट के भरोसे मत बैठना वरना फिर आप शॉर्ट ही लेते जाओगे और एग्जाम में शॉर्ट हो जाओगे, ठीक है। इन सारी चीजों को भी लिख लो, कुछ मत छोड़ो, ठीक है, सब लिखो, स्क्रीनशॉट मत लो, वीडियो पॉज करके लिखो सारी चीजें, इन सबको भी लिखो, ठीक है, बढ़िया। और केस टू के लिए क्या करोगे, या तो केस टू में लिख देना similarly from case one we can prove that, uh, AD will bisect BC, case two का मस्त डायग्राम बना के। अगर मन में शांति ना हो कि नहीं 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 सर ऐसा कैसे, हम तो पढ़ाकू बच्चे हैं, फिर जो है आप जाके वो काम कर लीजिएगा, साइड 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 जो है हिंट लगेगा, ठीक है, चलो बढ़िया। तो इसके साथ ये वाला एग्जाम्पल जो है अपना होता है खत्म, और एक और अच्छे लेवल के एग्जाम्पल पे अपन आ जाते हैं। अब ये जो एग्जाम्पल है ना, बड़ा ही अच्छा एग्जाम्पल है। वापस से डायग्राम गिवन नहीं है तो पहले डायग्राम बनेगा और फिर दिमाग लगेगा क्वेश्चन करने में। चलिए क्वेश्चन पढ़ने से हम शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन ये कहता है a point O is taken inside an equilateral four sided figure ABCD। आप एक पॉइंट O लेते हैं एक इक्विलेटरल फोर साइडेड फिगर के बीच के अंदर के अंदर। तो इक्विलेटरल फोर साइडेड फिगर का मतलब क्या है? तो भैया इक्विलेटरल फोर साइडेड फिगर का मतलब ये है कि आपके पास जो फिगर है, आपके पास जो क्वाड्रिलेटरल है, उसके चारों साइड क्या है, इक्वल है। और ये जरूरी नहीं है कि चार साइड इक्वल है तो वो स्क्वायर हो जाए या वो चार साइड इक्वल है तो रोम्बस हो जाए, ऐसा कोई कंक्लूजन ड्रॉ मत कीजिएगा, ऐसा क्योंकि कहीं बोला नहीं है। हाँ, हम बस इतना जानते हैं कि चारों साइड इक्वल हैं और उसके अंदर एक पॉइंट ओ है, ठीक है, एक पॉइंट क्या है, ओ है। तो इस गिवन इंफॉर्मेशन से एक डायग्राम बना लें क्या, चलो बनाते हैं। तो हमने बना लिया पहले एक क्वाड्रिलेटरल और नाम रख दिया हमने क्वाड्रिलेटरल का ए बी सी डी। यहां पे ये जो क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी है इसमें चारों साइड क्या है, इक्वल है। अब ये मत यहां पे एनालिसिस कर लेना, आप कह रहे चारों साइड इक्वल है तो स्क्वायर हो जाएगा, या फिर अरे हमको दिख रहा है ये स्क्वायर जैसा तो स्क्वायर ले लो, हमको दिख रहा है रेक्टेंगल जैसा तो रेक्टेंगल ले लो। ऐसी कोई एनालिसिस, ऐसा कोई कंक्लूजन आपको ड्रॉ नहीं करना है।
अनटिल एंड अनलेस अगर क्वेश्चन आपको नहीं कहता है, और क्वेश्चन ने तो कहीं नहीं बोला है कि इस फिगर का नाम ये है, तो आप भी नहीं ले सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहां पे अपन एक पॉइंट अंदर में ले लेते हैं। मान लो हमने एक पॉइंट अंदर में ले लिया ओ, कौन सा पॉइंट ले लिया? एक पॉइंट अंदर में ले लिया ओ। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे उसने कहा है कि जो पॉइंट ओ आपने लिया है, its distance from the angular point D and B are equal. जो अंदर आपने पॉइंट ओ लिया है इसकी दूरी D से, इसकी दूरी कहां से? D से, और इस पॉइंट की दूरी कहां से? B से क्या है? बराबर है। भैया ये जो पॉइंट O लिया है ना, इसकी दूरी पॉइंट D से और इसी पॉइंट की दूरी पॉइंट B से क्या है? बराबर है। तो आपको शो क्या करना है वो सुनो, आपको शो ये करना है AO and OC are in one and the same straight line. तो आपको ये शो करना है कि जब आप यहां पे AO को ज्वाइन करते हैं और जब आप यहां पे OC को ज्वाइन करते हैं तो ये एक स्ट्रेट लाइन बनाता है। क्या बनाता है? ये AOC जो है एक स्ट्रेट लाइन बनाता है। अब आप में से कई लोग बोलेंगे सर हमारी आंखों को ही दिखाई पड़ता है कि AOC स्ट्रेट लाइन है, पर जैसा कि आप जानते हैं कि भैया आंखों को दिखने से बातें नहीं होती है ज्योमेट्री में, ज्योमेट्री में बातें प्रूव करने से होती है। तो ऑल्दो आपकी आंखों को दिखाई दे रहा है कि AOC स्ट्रेट लाइन है, पर इस बात को यहां पे आपको करना है प्रूफ। समझ गए? अब प्रूफ करना है तो गिवन, टू प्रूफ, प्रूफ सारी बातें तो करनी पड़ेगी। तो शुरुआत करते हैं गिवन लिखने से, आ जाइए। तो गिवन में सबसे पहले क्या लिखोगे? गिवन में सबसे पहले ये लिख दो कि भैया आपके पास ये फिगर कौन सा है, तो आपके पास जो फिगर है इस फिगर का नाम है ए बी सी डी। क्या है इस फिगर का नाम? ए बी सी डी। और ये जो फिगर है इसमें चारों साइड क्या है? इक्वल है। चारों साइड मतलब ये है कि भैया आपका जो ए बी है वो किसके इक्वल है? आपके बी सी के इक्वल है। ये जो है सी डी के इक्वल है और ये जो ए डी के इक्वल है। मतलब जो फिगर आपने बनाया है ए बी सी डी, इसमें चारों के चारों साइड क्या है? इक्वल है। चारों के चारों साइड इक्वल तो है ही, साथ में एक और इंफॉर्मेशन गिवन थी कि ये जो पॉइंट है अंदर ओ, इसकी दूरी बी से और इसकी दूरी डी से इक्वल है। यानी कि आप यहां पे ये लिखेंगे कि भैया जो आपका ओबी है वो आपके ओडी के क्या है? बराबर है। ये भी अच्छी बात हो गई। तो ये चीजें हो गई आपके पास गिवन। अब हमको प्रूव क्या करना है, तो प्रूव करोगे टू प्रूव में। तो आपको ये प्रूव करना है कि जो एओ और ओसी है क्या बनाते हैं? एक स्ट्रेट लाइन बनाते हैं। अगर एओ और ओसी बनाते हैं स्ट्रेट लाइन तो आप ये लिख सकते हैं कि हमको ये प्रूव कर देना है कि हमारा एओसी जो है ये क्या है? ये एक स्ट्रेट लाइन है। क्या करना है प्रूफ कि आपका जो एओसी है वो क्या है? वो एक स्ट्रेट लाइन है। आपको ये करना है प्रूफ। तो गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया, और अब हम फाइनली आ जाएंगे किस पे? अब हम फाइनली कूद के आ जाएंगे प्रूफ पे। अब बात यह आती है कि सर इसको प्रूफ कैसे करोगे? तो प्रूफ कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आसानी से प्रूफ कर देंगे, मजे से प्रूफ कर देंगे अपन। बस इसमें थोड़ी थोड़ी बातें अपन कर लेते हैं। एक बात बताओ, ये जो फिगर, ये जो क्वाड्रिलेटरल आपके सामने है, इसमें चारों साइडें क्या हैं, इक्वल है, यानी कि भैया ए बी वाला साइड ए डी के इक्वल है, ये सी डी के इक्वल है और ये बी सी के इक्वल है, ये हम जानते हैं। मेरा सजेशन ये रहता है कि यहाँ पे एंगल्स का नाम रख दीजिए, जैसे कि इस एंगल को आप एंगल वन बोल दो, इस एंगल को आप एंगल टू बोल दो, इस एंगल को आप एंगल थ्री बोल दो और इस ओ पॉइंट को कहीं और लिख दो। इस पॉइंट ओ को कहां लिखूं, अब जगह तो बची नहीं, यहां ऊपर लिख दो, समझ जाइएगा कि ओ पॉइंट है। और ये जो एंगल है आप इसको एंगल फोर नामांकन कर दीजिए। ये जो आपने नेमिंग करी है ना, बड़ी काम की नेमिंग है और बाद में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी। चलिए ठीक है सर, होगी हेल्पफुल, आप बोल रहे हो तो झूठ थोड़ी बोलोगे। अब यहां पे मेरा सजेशन ये रहता है कि आप दो triangles को पिक करिए। सर कौन से दो triangles को पिक करें? पहला ट्रायंगल जो आपको पिक करना है, अच्छा ये पॉइंट ओ है, इसको भूल मत जाना वरना लोग इसी में कंफ्यूज हो जाएंगे कौन सा पॉइंट है, ये कौन सा पॉइंट है भैया, ये पॉइंट छोटा सा बनाया मैंने, ओ बनाया है, याद रखो ये जो अंदर वाला पॉइंट है ये कोई और नहीं, ये पॉइंट ओ है। यहां पे दो triangles हमें कंसीडर करने पड़ेंगे। एक ट्रायंगल जो मैं कंसीडर करूंगा वो होगा एओडी। कौन सा ट्रायंगल? एओडी। और दूसरा ट्रायंगल जो मैं कंसीडर करूंगा वो होगा एओबी। ये दो triangles अपन कंसीडर करेंगे। कौन से दो triangles कंसीडर करेंगे? एओडी और एओबी। तो यहां पे क्यों कंसीडर करना, आ जाओ अगले पेज पे कंसीडर करते हैं और उन दोनों triangles को अपन बनाने की कोशिश जरा कर लेते हैं। तो भैया एओडी कैसा दिखता है? तो एओडी सर कुछ ऐसा दिखता है, ए गया, ओ गया, डी गया, ठीक है भाई बना लो इसको। तो एओडी कुछ ऐसा दिखता है सर, ये पॉइंट आपका ए है तो आप ओ तक गए और यहां तक आके सर आप डी तक गए, ये आपका सर पहला ट्रायंगल एओडी बन गया है ना। यहां पे कुछ एंगल वगैरह भी है क्या? हाँ सर यहां पे एक एंगल वन है, चलो बना लेंगे बाद में। दूसरा ट्रायंगल है एओबी, चलो भाई एओबी को बनाओ। तो एओबी कैसा दिखता है? ये पॉइंट ए है, ये आपके पास ओ है और ये कुछ ऐसे जाके आप पहुंचे बी पे, ये दूसरा ट्रायंगल आपके सामने है ओबी। क्लियर है? एओबी, दो triangles दिख गए, दिख गए सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब मेरी बातें सुनना, तो पहले लिख लेता हूं triangles का नाम क्या ले रहा हूं मैं, triangles ले रहा हूं in triangle AOD and triangle AOB, in triangle AOD and triangle AOB। इन दोनों ट्रायंगलों में सर क्या क्या आपको गिवन है, तो देखना भाई, सबसे पहली चीज जो मुझे गिवन है वो ये है कि जो OA साइड और OA साइड है क्या है, इक्वल है। अरे सर ऐसा कैसे कि OA और OA इक्वल? अरे भाई कॉमन साइड है इसलिए इक्वल होंगे। एक और चीज मुझे क्वेश्चन में गिवन थी, मालूम है, देखना क्वेश्चन में क्या गिवन था कि मेरा जो OB है वो मेरे OD के क्या है, बराबर है। मेरा जो OB है वो मेरे OD के क्या है, बराबर है। इधर देखो, मेरा जो OB है वो मेरे OD के क्या है, बराबर है। सही बात है सर। और एक बात बताओ मुझे, ये जो क्वाड्रिलेटरल दिया था मैंने, चारों साइड क्या थे, इक्वल थे, यानी कि मेरा जो AB था क्या वो मेरे AD के इक्वल था? हाँ जी सर, AB आपके AD के इक्वल तो था, ये आपने क्वेश्चन में दिया था। यानी कि इस डायग्राम में अगर आप फोकस करेंगे ना तो आपका जो ए बी वाला साइड है या आपके ए डी वाले साइड के क्या है, इक्वल है। तो अरे सर कमाल हो गया, ती-, दो ट्रायंगल हैं और उनके तीनों करस्पॉन्डिंग साइड क्या है, इक्वल है। जब सब दो ट्रायंगल होते हैं उनके तीनों करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होते हैं, यानी कि साइड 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 Congruency यहां पे लगेगी। बस एक और सजेशन ये है कि यहां पे एंगल्स को मार्क कर लो, ये वाला एंगल 1 है और नीचे वाला एंगल 2 है। ये वाला जो एंगल है ये एंगल 1 है और नीचे वाला एंगल क्या है आपके पास 2 है। इसको अभी जरा आप मार्क कर लीजिए। चलिए आते हैं हम यहां पे, हम लिखेंगे इन दोनों ट्रायंगलों में हमारा जो OA है वो हमारे OA के क्या है, इक्वल है। भैया ये चीज तो कॉमन साइड है तो हमने ब्रैकेट में लिख दिया कॉमन साइड। कोई परेशानी तो नहीं? नहीं सर, कोई परेशानी नहीं। इसके बाद हमारा जो OD है ये हमारे OB के इक्वल है। ये कैसे मालूम? तो ये तो हमें सर गिवन था, तो यहां पे हमने ब्रैकेट में लिख दिया गिवन। एंड फाइनली हम लिखेंगे कि हमारा जो AD है ये हमारे AB के इक्वल है। ये भी क्या हो गया, ये भी हमें गिवन था। यानी कि हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं भैया, ये साइड हो गया, ये साइड हो गया, ये साइड हो गया, तो हम यहां पे लगाएंगे by side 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 congruency. क्या बोलेंगे, हमारा जो ट्रायंगल AOD है ये क्या होगा, तो भैया ये जो है कॉन्ग्रुएंट होगा हमारे ट्रायंगल AOB के। कौन किसके कॉन्ग्रुएंट होगा, तो AOD जो है AOB के कॉन्ग्रुएंट होगा। जब AOD और AOB कॉन्ग्रुएंट हो रहे हैं तो मेरे हिसाब से यार CPCT तो लग सकता है, तो यहां पे मैं CPCT लगाऊंगा और CPCT की मदद से मैं एंगलों को इक्वल प्रूव करूंगा। कौन से एंगलों को, तो वो भी देख लो। मैं लिखूंगा मेरा जो एंगल AOD होगा, कौन सा एंगल, मेरा जो एंगल AOD होगा। AOD कैसे चुना मैंने, first second third basic order. मेरा एंगल AOD जो होगा मेरे एंगल AOB के इक्वल होगा। अच्छा AOB कैसे आया, first second third basic order. तो मैं लिखूंगा कि मेरा एंगल AOD और एंगल AOB क्या हो गए, इक्वल हो गए। एक बात बताओ, AOD एंगल कौन सा था, एंगल 1, AOB एंगल कौन सा था, एंगल 2। यानी कि कहने का मतलब यह है कि मेरा जो एंगल 1 है वो मेरे एंगल 2 के क्या हो गया, इक्वल हो गया। कहने का मतलब क्या है कि मेरा जो एंगल 1 है वो मेरे एंगल 2 के क्या हो गया, इक्वल हो गया। बात यहां पे खत्म नहीं होती। अब आते हैं दो और triangles जो आपको लेने पड़ेंगे कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के लिए। सर अब कौन से दो triangles हैं वो बताओ। तो वापस से जरा डायग्राम पे आओ और डायग्राम में मैं दिखाता हूं कौन से दो ट्रायंगल है। एक ट्रायंगल है डीओसी और दूसरा ट्रायंगल है बीओसी। कौन से दो triangles मैंने बोले, एक ट्रायंगल है डीओसी और दूसरा ट्रायंगल है बीओसी। आपको इन दोनों ट्रायंगलों की बात करनी है। चलिए तो डीओसी और बीओसी को जरा अपन बना लेते हैं। तो अगर आप डीओसी को बनाना चाहते हैं तो डीओसी जो है आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ये डी पॉइंट है, ये ओ पॉइंट है, ये सी पॉइंट है। और अगर बीओसी को बनाना चाहते हो तो बीओसी कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ये बी है, ये ओ है, ये आपके पास सी है और ये जो है आपके पास बीसी है। ऐसा ही कुछ दिखेगा, एक बार चेक कर लो।
डीओसी बीओसी आप देख सकते हैं डीओसी बीओसी अपन ने एकदम परफेक्ट बनाया है, है ना, कोई गड़बड़ तो नहीं की है, नहीं की है। अब मेरी बात सुनो, बड़ा इंटरेस्टिंग खेल है। अच्छा ये पॉइंट ओ था, भूल तो नहीं गया ना, ये जो छोटा सा पॉइंट बीच में बनाया था ओ था, जनरली अपन मिस कर देते हैं उस पॉइंट को। अब देखना जरा इसमें, इन दोनों ट्रायंगलों में सबसे बेसिक चीज सर ओसी वाला साइड और ओसी वाला जो साइड है कॉमन है, इक्वल होगा। ओसी वाला साइड ओसी वाला साइड क्या है, कॉमन है, इक्वल होगा। सर क्वेश्चन में गिवन था कि आपका जो ओडी है वो किसके इक्वल है, सर आपके ओबी के इक्वल है। भाई गिवन था ना, ओ पॉइंट का जो डिस्टेंस है डी से और ओ पॉइंट का जो डिस्टेंस है बी से क्या है, इक्वल है, तो दोनों इक्वल हो गए। क्वेश्चन में एक और चीज गिवन थी कि आपका जो क्वाड्रिलेटरल है उसमें चारों साइड क्या है, इक्वल है, यानी कि ये जो सीडी या डीसी वाला साइड है आपके सीबी वाले साइड के क्या है, इक्वल है। देख लीजिए यहां पे हमने लिखा था हमारा सीडी वाला साइड हमारे सीबी वाले साइड के क्या है, इक्वल है, तो इसी को हम यहां पे लिख रहे हैं कि हमारा सीडी वाला साइड हमारे सीबी वाले साइड के क्या है, इक्वल है। तो बस इन दोनों ट्रायंगल में जरा साइड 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 लगा दीजिए, क्योंकि करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या है, इक्वल है। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे पहले triangles का नाम, इन ट्रायंगल क्या रखोगे, पहले ट्रायंगल का नाम, पहले ट्रायंगल का नाम रख दो in triangle COD and triangle, दूसरा ट्रायंगल कौन सा है, दूसरा ट्रायंगल हो गया सीओबी। चलिए तो in triangle COD and triangle COB आप सबसे पहले ये लिख दीजिए कि आपका जो ओसी है आपके ओसी के बराबर हो गया, बिकॉज इन दोनों ने मिलके आपका कॉमन साइड बना दिया। क्या बना दिया उन्होंने, कॉमन साइड बना दिया। इसके बाद आपने ये लिखा कि भाई आपका जो ओडी है वो ओबी के इक्वल हो गया, क्योंकि ये चीज तो आपको क्वेश्चन में गिवन थी। एंड फाइनली आप ये लिखेंगे कि आपका जो सीडी है वो आपके बीसी या सीबी के इक्वल हो गया, क्योंकि ये चीज भी आपको क्वेश्चन में गिवन थी। यानी कि तीन हिस्से हो गए, ये साइड है, ये साइड है, ये साइड है, तो आप क्या लगा सकते हैं, आप यहां पे लगा सकते हैं by side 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 congruency. क्या लिखेंगे, आपका जो ट्रायंगल सीओडी है ये ट्रायंगल सीओडी कॉन्ग्रुएंट होगा आपके ट्रायंगल सीओबी के। कौन किसके कॉन्ग्रुएंट होगा भैया, सीओडी वाला ट्रायंगल सीओबी वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा, और किससे, साइड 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 से। यहां पे कुछ एंगल्स मैंने बनाए थे थ्री और फोर। मेरा सजेशन क्या है कि आप इस एंगल को क्या बोलिए, थ्री बोलिए। चेक कर लीजिए सही बोल रहे हैं ना, देखो ये थ्री और ऊपर वाला क्या फोर, तो ये थ्री और ऊपर वाला कौन सा एंगल, ऊपर वाला एंगल आपके पास बन चुका है फोर। आपने थ्री और फोर वाला एंगल जो है बना लिया। हाँ सर बना लिया, कोई परेशानी की बात नहीं। लेकिन सर एक बात बताइए, क्या सीपीसीटी यहां पे भी लगेगी क्या? बिल्कुल लगेगी यार, क्यों नहीं लगेगी। तो यहां पे भी हम लगाएंगे बाय सीपीसीटी, यानी कि corresponding parts of congruent triangle. तो जब आप सीपीसीटी लगाएंगे तो आप क्या बोलेंगे कि आपका जो एंगल सीओडी है, कौन सा एंगल, सीओडी। अब सीओडी कैसे पिक किया मैंने, फर्स्ट सेकंड थर्ड। आपका जो एंगल सीओडी है तो इधर फर्स्ट सेकंड थर्ड पिक किया, तो इधर भी फर्स्ट सेकंड थर्ड। आपका जो एंगल सीओडी है आपके एंगल सीओबी के क्या है, इक्वल है। आपका जो सीओडी है किसके इक्वल है, आपके सीओबी के क्या है, इक्वल है। भैया सीओडी कौन सा एंगल है, तो सीओडी है आपके पास एंगल 4, और सीओबी कौन सा एंगल है, आपके पास है एंगल 3, यानी कि एंगल 4 जो है किसके इक्वल है, आपके एंगल 3 के इक्वल है। 4 जो है किसके इक्वल है, आपके एंगल 3 के इक्वल है। ये हमने यहां पे प्रूव कर लिया है, ठीक है। हमने दो बातें प्रूव करी है। अभी थोड़ी देर पहले हमने प्रूव किया था कि एंगल 1 एंगल 2 के बराबर है, और अभी अभी हमने ये प्रूव कर दिया है कि एंगल 4 और एंगल 3 क्या है, आपस में बराबर है। सर इन दोनों बातों से ये कहां प्रूफ हुआ कि एसी एक स्ट्रेट लाइन है, होगा प्रूफ। वापस से जरा डायग्राम पे आ जाओ। तो ये जो डायग्राम बनाया था ना मैंने, सेम टू सेम डायग्राम मैं वापस से कंस्ट्रक्ट करूंगा आपके लिए अगले पेज में। चलिए आ जाइए। तो डायग्राम कुछ ऐसा था, ऐसे मैंने एक क्वाड्रिलेटरल बनाया था। गलती से भी ये मत सोच लीजिएगा कि ये एक आपके पास स्क्वायर या ये सब है, ठीक है। यहां पे आपने कौन सा पॉइंट लिया था, ओ पॉइंट लिया था, आपने इसको ज्वाइन किया, आपने ऐसा इसको ज्वाइन किया, फिर आपने इसको और फिर आपने ऐसा इसको ज्वाइन किया था, और आपको प्रूव करना था कि एओसी जो है एक स्ट्रेट लाइन है। तो आप बोलोगे कि सर हमें दिख रहा है, पर ऐसा तो खेल है नहीं। एंगल ऐसे थे 1 2 3 4, अपन ऐसे मूव किए थे, तो ये एंगल 1 हो गया, ये एंगल 2 हो गया, ये एंगल आपके पास 3 हो गया, और ये एंगल क्या हो गया आपके पास 4 हो गया। अभी जो पहली इक्वेशन थी, पहली इक्वेशन क्या थी, पहली इक्वेशन ये थी कि भाई आपका जो एंगल 1 है वो किसके इक्वल है, आपके एंगल 2 के इक्वल है। और अभी जो दूसरी इक्वेशन आपने प्रूव की थी, दूसरी इक्वेशन क्या कहता था कि आपका जो एंगल 3 है आपके एंगल 4 के क्या है, बराबर है। एक बात बताओ, ये ओ क्या है सर, एक पॉइंट है। ये जितने भी चारों एंगल है ये पॉइंट के अराउंड है। क्या मैंने लाइंस एंड एंगल्स वाले चैप्टर में बात बताई थी क्या कि अगर एक पॉइंट के अराउंड जितने भी एंगल्स बनते हैं उन सभी एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। मैंने स्टेटमेंट भी लिखवाया था, angle sum of angles around a point is how much, 360 degree. भूल तो नहीं गए उन बातों को, है ना। तो यहां पे एक पॉइंट ओ है, इस पॉइंट ओ के अराउंड ये चार एंगल बनते हैं, यानी कि इन चारों एंगल्स का सम कितना होगा, 360 डिग्री होगा। तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि जब हम एंगल 1, जब हम एंगल 2, जब हम एंगल 3 और जब हम एंगल 4 को ऐड करेंगे तो हमें 360 डिग्री मिलेगा। और रीजन लिखना बहुत जरूरी है। रीजन क्या होगा, sum of angles around a point. सब कुछ ऐसा लिखना पड़ता है, sum of angles around a point, यानी कि एक पॉइंट के अराउंड सारे के एंगल्स का सम कितना होता है, 360 degree. Sum of angles around a point आपने यहां पे लिख दिया। बहुत अच्छी बात है, कहीं पे कोई परेशानी तो होनी ही नहीं चाहिए। चलिए सर, अब सर इसका इस्तेमाल कैसे करोगे वो भी जरा हमको समझा दो। तो देखो बच्चों, बहुत साधारण इस्तेमाल है। तो 1 और 2 को तो रहने दीजिए, यहां पे 1 को 1 रहने दीजिए। एक बात बताइए, हमारा एंगल 2 किसके इक्वल है? सर हमारे एंगल 1 के इक्वल है। अरे प्रूफ किया था ना, टू किसके इक्वल है? एंगल वन के इक्वल है। तो ये जो एंगल टू है इसकी जगह क्या मैं एंगल वन लिख दूं? हाँ, कोई परेशानी नहीं है। यहां पे एंगल जो थ्री है, एंगल थ्री किसके इक्वल है? सर वो फोर के इक्वल है। तो क्या मैं थ्री की जगह फोर लिख दूं? हाँ सर, कोई परेशानी नहीं भाई, थ्री फोर के इक्वल है तो तीन की जगह मैंने क्या रख दिया? चार रख दिया। तो ये आपके पास एंगल फोर हो गया और ये कितने के बराबर है? 360 डिग्री के बराबर है। अब देखो वन प्लस वन कितना बनेगा आपके पास? टू टाइम्स ऑफ एंगल वन बनेगा। फोर प्लस फोर कितना बनेगा आपके पास? टू टाइम्स ऑफ एंगल फोर बनेगा और सम कितना होगा? 360 डिग्री होगा। इन दोनों में से क्या करो, टू को निकाल लो कॉमन। क्या निकाल लो कॉमन भैया? टू को निकाल लो कॉमन। अरे देखो पहले हुआ क्या, one plus one two times of angle one, four plus four two times of angle four. और ये तो नहीं कंफ्यूज हो गए ना कि तीन की जगह चार कैसे आया, तो तीन चार के बराबर था इसलिए आया। और ये मत कंफ्यूज होना कि दो की जगह एक कैसे आया, दो जो है एक के बराबर था इसलिए उसकी जगह एक आया। दोनों में से हमने टू को कॉमन निकाल लिया। ये क्या हो गया? ये हो गया एंगल वन प्लस एंगल फोर बराबर कितना? बराबर 360 डिग्री। इस टू को नीचे भेज दें क्या? हाँ जी सर भेज दो। तो टू को जैसे ही नीचे भेजोगे तो एंगल वन प्लस एंगल फोर कितना हो गया? तो ये जो है 360 डिग्री डिवाइडेड बाय टू हो गया। एंगल वन प्लस एंगल फोर कितना हो गया? 360 डिग्री डिवाइडेड बाय टू हो गया। 360 को दो से डिवाइड करोगे तो कितना मिलेगा? 180 डिग्री मिलेगा। यानी कहने का मतलब ये है कि आपका जो एंगल वन और एंगल फोर का सम कितना मिल गया आपको? 180 डिग्री मिल गया। सर इससे ये हो गया क्या प्रूफ की स्ट्रेट लाइन है? जी हाँ हो गया। एकदम ध्यान से देखना, बातें समझ में आएंगी। अगर इस फिगर में देखोगे, इस फिगर में तो भैया एंगल वन है, एंगल फोर है, इन दोनों का सम कितना है? 180 है। अलग से डायग्राम बनाता हूं, इधर देखो अलग से डायग्राम बनाता हूं आपके लिए। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ओ है, ये पॉइंट सी है, ऐसा है ना। और इस पे कुछ ऐसी लाइन है आपकी, और ये एंगल है वन और ये एंगल है फोर। आप जानते हैं ये प्रॉपर्टी मैंने आपको इससे पिछले वाले क्वेश्चन में करवाई थी कि अगर स्ट्रेट लाइन हो तो जो दो एंगल्स बनते हैं उनका सम 180 होता है, लीनियर पेयर। अभी उसी प्रॉपर्टी का उल्टा कर रहे हैं अपन कि अगर सम ऑफ एंगल 180 हो तो लाइन कैसी होगी? स्ट्रेट होगी। अरे भाई सुनो, कुछ नया नहीं बता रहा हूं, उल्टी बातें कर रहा हूं मैं यहां पे। आपको अगर पिछला क्वेश्चन याद होगा तो मैंने बोला था कि अगर स्ट्रेट लाइन हो तो जो एंगल्स बनते हैं उनका सम कितना होता है? 180, और रीजन लिखते थे लीनियर पेयर। भाई उसी थ्योरम का आज क्या है? कन्वर्स है। क्या कन्वर्स है कि आज तुम्हारे पास स्ट्रेट लाइन नहीं है पर जो एंगल थे वो 180 थे। भाई जब स्ट्रेट था तो सम ऑफ एंगल्स 180 था, आज जब 180 है यानी कि लाइन कैसी होगी? स्ट्रेट होगी। तो हम क्या बोलेंगे? हम ये बोलेंगे कि यहां पे जो हमारा AOC होगा ये कुछ और नहीं, ये एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगा। और ये पूरा लॉजिक लिखते से ही आप अपने क्वेश्चन को कर चुके हैं खत्म, और जो चीज आपको करनी थी प्रूफ वो हो चुकी है प्रूफ। यानी कि लास्ट में आप लिख देंगे हेंस प्रूव्ड। लास्ट में क्या लिख देंगे?
लास्ट में आप लिख देंगे हेंस प्रूव्ड और बस इतना ही आप करेंगे क्वेश्चन में। अब सर कहां कहां से स्क्रीनशॉट ले ये भी बता दीजिए। तो भाई आप यहां से शुरुआत करिए क्वेश्चन की, सारी चीजें लिखिएगा जैसे कि मैंने एज इट इज लिखी है। अगर इसको आपने लिख लिया है तो इसके बाद जरा यहां पे आइए, यहां नहीं यहां पे आइए, ठीक है। फिर ये सारी चीजें लिखिएगा कि कैसे मैंने वन और टू वाले एंगल को इक्वल किया। जब ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएं तो कैसे मैंने फोर और थ्री को इक्वल किया ये लिख लीजिए। और जैसे ही ये दोनों एंगल इक्वल हो गए उसके बाद तो पूरा खेल था कि sum of angles around a point one eight three sixty होता है, उसकी मदद से वन प्लस फोर वन एट्टी होता है, और जब वन प्लस फोर वन एट्टी है यानी कि स्ट्रेट लाइन तो होगा ही होगा, यानी कि अपना ये क्वेश्चन भी होता है खत्म और ये एग्जाम्पल भी होता है खत्म। अब इसके बाद क्या है सर, तो इसके बाद जो है ये वीडियो भी होती है खत्म, यानी कि मुझे जितने भी वेराइटी ऑफ क्वेश्चन हो सकते थे आपके साइड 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 Congruency पे, वो सारी वेराइटी मैंने यहां पे कवर की है। ऐसी कोई वेराइटी नहीं है जो कि साइड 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 पे हो सकती थी और जिसको मैंने इस वीडियो में छोड़ा है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और concept video side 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 का देख चुके हैं तो अब साइड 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 Congruency में आपको कभी भी परेशानी नहीं आएगी। So last but not the least introduce करता हूं मैं आपको Magnet Brains के वेबसाइट से। जगह वो है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है। बस खास ये है कि सारे कोर्सेज सारे वीडियो जो है अच्छे तरीके से अरेंज रहते हैं, तो आपकी पढ़ाई में जो है बहुत अच्छी मदद हो जाती है। तो गूगल क्रोम खोलिए, टाइप करिए www.magnetbrains.com, वेबसाइट आपके सामने होगी। इसमें सीबीएसई इंग्लिश के सेक्शन में जाते हुए class 9th को सेलेक्ट करते हुए class 9th में के सारे कोर्सेस आपके सामने होंगे। मान लो आपको ये देखना है तो आपने वॉच नाउ का ऑप्शन दबा दिया और उस कोर्स में जितने चैप्टर हो चुके हैं वो आपके सामने होंगे। जिस भी चैप्टर का वीडियो देखना है उस चैप्टर पे क्लिक करोगे, उस चैप्टर का वीडियो आपके सामने प्ले हो जाएगा। और आप ये जानते हैं कि ये सारी चीजें आपके लिए Magnet Brains प्रोवाइड करवाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। फ्री है, इसका मतलब ये नहीं है कि क्वालिटी नहीं है। भाई क्वालिटी तो आपको ये वीडियो देख के ही समझ में आ चुकी होगी। तीन काम जरूर करने हैं हर वीडियो देखने के बाद। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। शेयर करना बहुत जरूरी है क्योंकि फ्री एजुकेशन है, जितनी दूर तक बात पहुंचेगी उतना ही इंपॉर्टेंट ये होगा। तो इसको थोड़ा सा एज अ रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट की तरह देख लो तो और अच्छी बात हो जाएगी। बाकी आप जानते हैं कि भैया इसमें हमारा साइड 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 Congruency हो चुका है खत्म, मतलब कॉन्सेप्ट और एग्जाम्पल हो चुका है खत्म। अब इसके बाद क्या बचता है, इसके बाद बचता है राइट हैंड साइड Congruency. तो मिलेंगे अपन अगले वीडियो में। पर इस वीडियो में जाते जाते कमेंट सेक्शन में अच्छे अच्छे कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर इस वीडियो से कुछ रिलेवेंट डाउट लगे तो भी आप उसको डाल सकते हैं। बाकी उम्मीद है कि पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया होगा, समझ में भी सारी चीजें आई होंगी। So stay tuned at Magnet Brains for further videos.